सलाम मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. सबसे पहले तो आप सबको ईद मुबारक। और आज मैं EidSpecialNovel ही लाई हूँ जिसका नाम है Eid Gungunanay Lagi और ये तहरीर है umme maryam की। So let's start. हमें ज़िंदा रहने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? मम्मा, हमें ज़िंदा रहने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? ज़ैनी की तान सवाल दोहराते हुए टूटी। उसका टेस्ट था और वो हमेशा की तरह टेस्ट याद करते हुए उसे नाकों चने चबवा रही थी। मुझे क्या पता, वो जो पहले ही झुंझुलाई जा रही थी, पलट कर दहाड़ी। माय गॉड ममा, आपको अभी तक इतना ही नहीं पता, हालांकि आप इतनी बड़ी हो गई हैं। असजद जो स्कूल यूनिफॉर्म में बिल्कुल तैयार था, आंखें फैलाकर किसी कदर हैरानी से बोला तो मारे तैश के Iman का बुरा हाल हो गया। Iman, भाई ईमान, कहाँ हो तुम जानम? देखना मेरी टाई मिल रही है ना मोजे, आखिर तुम किस तरह की सफाई करती हो कमरे की? जाने हर शय कहाँ गायब हो जाती है। वो बहुत उजलत भरे अंदाज में पराठा बेल कर दूसरी जानिब टोस्टर में स्लाइस गर्म कर रही थी। सुबह सवेरे का वक्त था, ऐसा ही अफरा तफरी का समा बनता था कि उसे एक मिनट को भी सर खुजाने की फुर्सत नसीब नहीं हुआ करती थी। मॉम, अगर मुझे टेस्ट याद नहीं हुआ तो टीचर मुझे स्टिक से मारेंगी, मैं छुट्टी कर लूं? ज़ैनी ने मुंह बसोर कर बड़ी मासूमाना अय्यारी से सलाह मांगी। शट अप, दफा हो जाओ, जाके चेंज करो, अभी तक सर झाड़ मुंह फाड़ बनी फिर रही हो। एमी जान, अब आ भी जाओ। तभी अंदर से Moosa की आवाज़ फिर से सुनते हुए उसका पारा कुछ और चढ़ा। ऊपर से ये इन शतूंगड़ों के वालिद मोहतरम, जरा जो एहसास हो अकेली पूरे घर के काम करके खपी हूँ, मजाल है जो अपने ही जरा से भी काम को हाथ लगा लें, मुझे पुकारना शुरू कर देंगे। सैनी को झंझोड़ कर एक धमुका लगाया और बाजू से पकड़कर घसीटते हुए कमरे में लाकर सोफे पे पटक दिया। वो बेचारी सहमे हुए अंदाज में माँ की ये बदसलूकी नम आंखों समेत देखती खामोशी से दुबक कर बैठ गई। क्या हो गया बेगम साहिबा, खैरियत है ना? यह आज बच्चों पे कहर किस सिलसिले में टूट रहा है? ब्लैक जीन्स पे वाइट नेट की बनियान पहने ड्रेसिंग टेबल के आईने के सामने खड़ा बाल बनाने में मसरूफ़ Moosa ने अपनी मसरूफियत को तर्क करते हुए फिल फॉर उसकी सिमत तवज्जो की, मगर वो जवाब देने की बजाय उल्टा उसी पे बरस पड़ी थी। क्यों नहीं मिल रही टाई और मोजे? ये सामने तो पड़े हैं, हद हो गई है बेहिसी की भी। उसने बेड की पाइंती पर पड़ी दोनों चीजें झपट कर उठाते हुए Moosa की आंखों के सामने लहराई।
ये तो नज़र आ रही थी जाने मन, तुम नज़र नहीं आ रही थी ना तो दिल घबरा सा गया। लबों के गोशों में मचलती मुस्कान लिए वो उसे आंख मार के मजीद कोई पेशरफ्त करना चाह रहा था कि Iman बिदक कर पीछे हुई थी। क्या बदतमीजी है भाई, काम से फुर्सत नहीं और इन्हें आशिकी सूझ रही है। काम तो होते ही रहते हैं जनाब, ज़रा इधर तो तशरीफ लाइए। वो अब शर्ट उठाकर पहनता हुआ अभी पूरी जान से उसके सिमत मुतवज्जा था। गंभीर लहजा, गहरी मुतबस्सिम शोख निगाहें, Iman ने अच्छी खासी नाराज़गी समेत उसे घूरा और जवाब दिए बगैर बाहर निकल गई। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? नाश्ता बनाकर वो लबासमा टेबल पर रख रही थी जब डरी सहमी ज़ैनी बाप के बाजू से लिपटी डाइनिंग रूम में आई। Iman ने उसे देखते ही तेज नजरों से घूरा। मम्मा वो टेस्ट अच्छा है तुम्हें फेंटी पड़ जाए। ज़ैनी की मिनमिनाहट पूरी सुने बगैर ही वो आंखें निकाल कर डपटने के अंदाज में बोली, अरे अरे क्या खता हो गई हमारी नाजुक सी गुड़िया से, जो तुम सुबह सवेरे ही बिल्ली की तरह पंजे तेज करके इसके पीछे पड़ गई हो। Moosa बगैर मामला जाने ही बीच में कूदा। बाबा टेस्ट था आज मेरा, मामा ने याद ही नहीं करवाया। ज़ैनी बाप की हमदर्दी पाते ही शेर हुई थी, Iman के तो जैसे सर पे लगी थी। क्या मैंने याद नहीं करवाया या तुमने मुझे बताना ही गवारा नहीं किया? वो दांत भींच कर गुर्राई। मामा करवाया तो था। ज़ैनी दुबक सी गई थी इस आवाज पे, जब ही गुटी गुटी आवाज में सहम कर बोली, हाँ बड़ा एहसान किया सुबह बताकर, पता भी है मुझे उस वक्त सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं होती। ये बाप बेटा कुछ कम है सताने को तो तुम भी साथ मिल जाती हो। वो बेतहाशा गुस्से से सुर्ख हो गई थी। तुम्हारे सर में कौन सी जुए हैं जो सर खुजाने की जरूरत पेश आए, ना खुजाया करो। Moosa अपने लिए चाय निकालते हुए शोखो शंग लहजे में बोला, अंदाज साफ साफ उसे छेड़ने वाला था। फजूल बातों में वक्त है बर्बाद करने को, बस कोई ढंग का काम नहीं करेंगे। Iman ने कलसते हुए स्लाइस पे मक्खन लगाकर प्लेट उसके सामने रखी। मसलन कौन से ढंग के काम करना तो चाहा था, अभी अंदर तुम खुद ही बिदक गई। वो जवाबन उसे बहुत गहरी निगाहों से देखता हुआ मायनी खेज लहजे में शरारत समो कर बोला। Iman के चेहरे की रंगत एकदम दमक उठी। वो हया आमेज़ नज़रों से महज उसे बस देख सकी। बेशरम, हद हो गई, बच्चों के सामने भी ऑल फॉल बोलने से नहीं टलेंगे। वो अच्छी खासी खिफ्फत ज़दा सी हुई झुंझुला कर गुस्से से उठी। Moosa नाश्ता करते हुए मुस्कुराने लगा।
मौसम कितने होते हैं? चार। अतराफ कितनी हैं? चार। वाह इंटरेस्टिंग, ये टेस्ट तो बहुत आसान है, हर सवाल का तो एक ही जवाब है ना भाई। जैनी लहक लहक कर सबक दोहराते हुए अचानक ही बेपाया खुशी के एहसास से चहक कर बोली तो जवाबन अपना होमवर्क मुकम्मल करते अरशद ने सर उठाकर उसे देखा था और ज़रा देर उसकी बात पे गौर खौज करने के बाद ताईदी अंदाज में सर हिलाया। हाँ है तो, और अपने काम फिर से करने में मशगूल हो गया। मामा जानी, जैनी बहुत जीनियस है, वो मिनटों में टेस्ट याद कर लेती है। जैनी जनरल नॉलेज की बुक उठाते उछलती कूदती हुई किचन में आकर Iman से मुखातिब हुई। अच्छा, ये कब का वाकया है भला? वो बिरयानी के मसाला तैयार कर रही थी। पलट कर मुस्कुराते हुए अपनी साढ़े तीन साला गुलाबी गुड़िया फूले हुए फ्रॉक में रेशमी पोनिया झुलाती प्यारी सी बेटी को देखकर मसनूई हैरत से बोली, आज की अभी की? मामा देखें, जैनी को दो सवाल अभी मिनटों में याद हुए हैं, सुनाऊं? वो पुरजोश हुई थी। नहीं बेटे, आप अभी अंदर चलो, मामा कुछ देर में काम निपटा कर आती हैं, उसने टोका था। फिर खुद भी चूल्हे की सिमत मुतवज्जा हो गई। अस्सलाम वालेकुम ए दुनिया की बेजार और रूखी फीकी तरीन बीवी साहिबा। मसाला तैयार करके वो चावल उबालने की तैयारी में थी जब Moosa की भारी मगर फ्रेश आवाज़ अपने से बेहद करीब सुनकर बेइख्तियार उछली और खुफकी से पलट कर उसे देखा। क्या मतलब है आपका इस बात से? वो फौरन लड़ने को तैयार थी। जवाबन वो मायनी खेज किस्म की मुस्कुराहट लबों पे सजाकर उसे बगौर देखने लगा था। खैर, अब इतनी भी नादान और मासूम नहीं हो, बे इरादा या मजबूरन दो बच्चों की अम्मा तो बन ही चुकी हो। वो जान गई थी ये ताना वो कब देता है। उसकी हिस्सियात बेदर्दी से उजड़ी थीं, धड़कनें चीख चीख गईं, चेहरे पे बरहमी के रंग उतर आए। क्या ज़रूरी है कि मैं फिल्मी हीरोइन की तरह जज्बाती गाने गाती आपके आगे पीछे फिरूं? किस कदर नागवारी से कहते उसने नाक सुकोड़ा था। भिगो कर रखे चावल एहतियात से पतीले में डालने लगी। बिल्कुल ज़रूरी नहीं हर वक्त, मगर कभी कभार किसी को मुतमईन करने को ऐसा करना ऐसा मायूब भी नहीं। Moosa ने जवाबन सो गवार किस्म का लहजा बनाते हुए मुंह लटका लिया। Iman को मुस्कुराहट ज़ब्त करना महाल हुआ। इस काम के लिए आप जो हमा वक्त खिदमात लिए पेश पेश होते हैं, अंदाज चिढ़ाने वाला था। आई सी, Moosa ने घूरा, फिर किस कदर धमकी आमेज लहजे में जता कर बोला था, कदर करो बीवी हमारी मोहब्बत की, ऐसा ना हो तुम्हें सुधारने को हमें मूड बदलना पड़ जाए, फिर पछताओगी। Iman बजाय संजीदा होने के खिलखिलाकर हंस दी।
कर देखिए जनाब ये शौक भी पूरा, ज़रा जो लिफ्ट करा दी तो Iman ना कहिए। जवाबन उसकी बेनियाजी अरूज पे जा पहुंची। बहुत मगरूर हो बीवी। खैर, ये अपना दिल का दर्द तुम्हें ना सौंपा तो अपना नाम भी Moosa हयात नहीं। Moosa ने उसका हाथ पकड़कर अपनी जानिब खींचा तो Iman ने यूं ही हंसते हुए उसे पीछे की जानिब धकेल दिया। हाँ भाई जिगर गोशो, ज़रा बताओ इस मर्तबा ईद पे नानों के घर जाना है या गांव दादों के घर पे? Moosa ने Iman को देखते हुए असजद और ज़ैनी को मुतवज्जा किया जो इस वक्त खाने की टेबल पे अपना मनपसंद चिकन लेग पीस बहुत रुगबत से खाने में मसरूफ़ थे। बाप की बात पे पुरजोश अंदाज में उछले, नो बाबा, दादों के घर गांव चलना है। दोनों यक ज़बान चिल्लाए तो जहां Moosa की आंखों में खेलती शरारत में तफाखुर और तबस्सुम का इजाफा हुआ था, वहां Iman जो इस मौजू के चिढ़ते ही लब भींच गई थी, बच्चों के जवाब पे Moosa पे एक अदद तंदो तेज़ निगाह डालते हुए कुर्सी धकेल कर एक झटके से उठकर चली गई। बाबा, मामा को क्या हुआ? वो खाना क्यों छोड़कर चली गई? असजद कुछ ज़्यादा ही हसास था और माँ से मोहब्बत भी बहुत करता था। उसे यूं उठते देखकर बेचैन सा होकर बोला, कुछ नहीं मेरे बेटे, आप खाना खाओ। Moosa ने झुककर उसका गाल चूम कर तसल्ली से नवाजा और हैरान परेशान सी ज़ैनी को उठाकर अपनी गोद में लेकर अपने हाथ से दोनों को नवाले बनाकर खिलाने लगा। Moosa रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ ही एक मर्तबा फिर ईद गांव जाके अपनी फैमिली के साथ मनाने का ख्वाहां था, जबकि शादी के बाद पहली बार Iman गांव जाने की बजाय अपने मेके जाने की ख्वाहिशमंद थी। वजह कुछ और नहीं, मामा और पापा का ईद के अगले दिन उम्रा के लिए जाने का इरादा था। वो लोग करीबन तीन माह के लिए जा रहे थे कि वहाँ मुकीम सरमद भाई का इरादा फिर उन्हें हज करवा कर ही भेजने का था। ऐसे में Iman चाहती थी कि ये ईद वो ममा और पापा के साथ मनाए, मगर Moosa को उसकी ये बात कुछ ख़ास पसंद नहीं आई थी। कल रात ही दोनों की इस मौजू पे बात हुई थी और दोनों अपनी अपनी बात पे बजिद रहे थे। तब Moosa ने ही बात समेटते हुए कह दिया था, चलो बच्चों की भी राय ले लेते हैं, जैसा वो कहें, बच्चे भी तो आपके ही हैं। वो चिड़सी गई थी, नहीं आपके भी हैं। Moosa को तो शौक होने का बहाना चाहिए होता था। हो सकता है वो तुम्हारे हक में फैसला दे दें। Moosa ने उसके कांधे पे दस्तक देने के से अंदाज पे हाथ मारा था और Iman ना चाहते हुए भी मुत्तफिक हो गई। उसका ख्याल था अगले दिन वो बच्चों को ज़रूर सिखा पढ़ा लेगी, मगर कामों की मसरूफियत में वो ये बात यकसर भूल बैठी थी और अब Moosa की चालाकी पे उसका मूड अच्छा खासा ख़राब हो चुका था।
वो मूसा, मम्मा पापा ने जाने से कबल पूरे ख़ानदान को एक बड़ी दावत में मदऊ किया था। इस तरह मुख्तलिफ़ शहरों में मुकीम रिश्तेदारों से मिलने में जो वक्त ज़ाया होता, उसकी बचत यकीनी थी। उन्होंने ऐसा बिलखसूस इसलिए भी किया था कि वो जाने से कबल Iman और बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारना चाहते थे, मगर उसे अंदाज़ा नहीं था कि Moosa इस अहम और ख़ास मौके पे अपनी बेजा और फजूल ज़िद को ले बैठेगा। वो बेड पे तकियों में मुंह दिए लेटी थी जब Moosa ने खाने की ट्रे उठाए अंदर कदम रखा। उठो एमी, खाना खाओ। ट्रे टेबल पर रखते हुए Moosa ने उसका बाजू पकड़कर खींचा। मगर मुझे पहले खाना फिर कुछ और। Moosa ने बेइख्तियार टोका। मुझे भूख नहीं। वो मुंह फुलाकर उठ बैठी। मैं अपने हाथ से खिला दूं? वो मुस्कुराहट दबाकर बोला। Iman उसे घूरते हुए टेबल के नज़दीक आ गई। साफ साफ सुन लें, मुझे इस मर्तबा गांव नहीं जाना। भला बच्चे आकर कुएं में छलांग लगाने को भी क्यों ना कहते। हम उनके फरमाइश पे कुएं में छलांग मार देंगे। उसे गुस्सा आते जा रहा था। क्या फजूल बात कर रही हो Iman, तुम जानती हो रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ ही वहाँ गांव में सब कितनी शिद्दत से हमारा इंतज़ार करने लगते हैं। इसीलिए तुम भी अभी से सुन लो कि हम ईद गांव में ही करेंगे। खामखा जिद मत लगाओ, वैसे भी वो तकरीब तो ईद तो फिर ठीक है। जब आपने इतना दो टोक और हतमी हुक्म सादिर कर ही दिया है तो फिर कोई गुंजाइश बचती भी नहीं है। Iman ने हाथ में पकड़ी रोटी वापस प्लेट में रखी और एक झटके से उठी। Moosa ने बहुत चौंक कर उसके खफा खफा से अंदाज को देखा और फिर उसकी कलाई पकड़कर खफीफ से झटके समेत खुद पर गिरा लिया। ओफो Iman मेरी जान, उर्फ धान पान, खाना खाओ गुस्सा नहीं, वरना ये धान पान सा वजूद कुछ और भी नाजुक हो जाएगा। वो उसे बाहों में संभाल कर शरीर से लहजे में गुनगुनाया। Iman का दिमाग सुलग उठा, जब ही बहुत दुरुस्तगी समेत उसके हाथ को झटक दिया। मैं कह रही हूं ना, मुझे गांव नहीं मम्मा के घर जाना है। मेरी बात की कोई अहमियत भी है? उससे फासला बढ़ाते हुए वो फुनकार कर बोली थी। चलो कितनी अहमियत है तुम्हारी बात की, साबित हो जाएगा। मगर डियर अभी तो लड़ाई मत करो, रमज़ानुल मुबारक शुरू हुआ है, लड़ाई पे पाबंदी अल्लाह ने लगा दी है। वो उसके बालों से कैचर खींच कर सुलह जो अंदाज में हंसा। ठीक है, नहीं होगी लड़ाई, आप अपने मैके जाइए, मुझे मेरे मैके जाने दीजिए। उसने नखुवत से कहा। Moosa ने उसके गुलाबी दिलकश और रूठे रूठे चेहरे को बगौर देखा, फिर शरीर से अंदाज में बोला था, और तुम्हारे बगैर मेरा वहां खाक दिल लगेगा। वो अब नवाला खुद उसके मुंह की सिमत लाया था। मस्का ना लगाएं। उसने Moosa के हाथ से नवाला लेकर खुद अपने मुंह में डाला। मेरी मोहब्बत तुम्हें मस्का ही क्यों लगती है? वो जिद सा हो गया। जो होगा वही लगेगा। वो नरूठेपन से बोली। Moosa ठंडी सांस भर के रह गया।
फिर लगी बंदी रूटीन के साथ बहुत सारे दिन बहुत जल्दी से गुजरते चले गए। उनके दरमियान फिर ये बहस नहीं हुई, मगर दोनों जैसे अपनी अपनी ज़िद पे अटके हुए थे। मामूल के मुताबिक पच्चीसवें रोज़े तक Moosa बच्चों की और Iman की सारी शॉपिंग कंप्लीट कर चुका था। सुनो, अगर तुम्हारी कोई चीज़ रहती है तो कल ज़रूर ले आना। कल अट्ठाईसवां रोज़ा है, परसों ऑफिस से वापसी पे हमें निकलना है, सफ़र भी लंबा है। टाइम से निकलेंगे तो वहाँ टाइम से पहुँचेंगे, वरना फिर अब्बा जी खफा होते हैं रात के वक्त सफ़र से। ये ना हो कि तुम ऐन वक्त पे कह रही हो कि फ़लाँ चीज़ नहीं है, इसीलिए पहले ही बता रहा हूँ। मगरिब की नमाज से फरागत के बाद वो सिंक के आगे खड़ी बर्तनों के ढेर से नबर्द आजमा रही थी, जब Moosa वहीं किचन में आकर बोला था। लॉन के टी पिंक और ब्लू खूबसूरत से प्रिंट दुपट्टा सेट में वो दुपट्टा पेशानी तक नमाज के स्टाइल में लपेटे खफा खफा सी इतनी भरपूर, इतनी चार्मिंग नज़र आ रही थी कि वो यक टुक उसे देखे गया। जवाब में Iman ने उसे तीखी नज़रों से देखा था और बर्तन रैक में पटक दिए थे। ए, तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। Moosa को ये गुलाबी चेहरे वाली अपनी जाज़बियत और मसहूर कर देने वाली खूबसूरती समेत जकड़ कर बेबस कर देने की सलाहियत से भरपूर लड़की की खुद की भरी खामोशी दिल पे बोझ की तरह महसूस हुई थी। जब भी खफीफ सी शरारत समेत कहते उसका ये जमूद तोड़ने को दुपट्टा खींच कर मुतवज्जा किया। मुझसे बात करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं, जो जी में आए करें। मेरी हैसियत तो एक मुलाजमा, एक बांदी किसी है ना आपके नज़दीक, तो मुलाजमा की बात की क्या औकात। वो शाम को नहाई थी, इतनी फुर्सत भी मयस्सर नहीं आई कि बालों को चोटी में गूंद ले। अब जब Moosa ने दुपट्टा खींचा तो लंबे सियाह घने बाल पुश्त पे बिखर से गए थे, जिन्हें गीले हाथों से समेट कर जुड़े की शक्ल में लपेटते हुए वो अज़ हद बेरुखी बेएतनाई से कहती खुश्क लहजे में बोली थी। Moosa ने उसकी नाराज़गी को पूरी तरह महसूस करते हुए मुस्कुराहट दबाई। माय गॉड, अगर मुलाजमा इतनी हसीन, चार्मिंग और होश उड़ा देने की हद तक हसीन हो तो फिर उससे आंख मटक्का करने में भला क्या हर्ज है। Moosa ने भरपूर किस्म की शरारत मुस्कुराहट समेत कहते उसके जूड़े में लिपटे बाल एक बार फिर खोल दिए और उसका बाजू पकड़कर अपनी जानिब घसीटा। वैसे अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो हम नौकरानी की नोक हटाकर रानी भी बनाने को तैयार हैं। वो बिल्कुल ही गैर संजीदा था। Iman करंट खाकर पीछे हुई। अपने काम से काम रखें, समझे आप? वो बेहद दुरुस्तगी से बोली तो Moosa ठंडा सांस भरता वापस हो लिया।
उनकी गाड़ी हवेली के गैराज में जाके रुकी तो बच्चे बेसब्रेपन से दरवाज़ा खोलते मुंतज़िर खड़े बड़े अब्बा, बड़ी अम्मा, सीमा और निहाल की तरफ दौड़े थे। उन सब की मोहब्बतों और जोशो खरोश का वही आलम था, मगर Iman बेजार उकताई हुई और खींची खींची रही। Moosa ने उसके अंदाज को संजीदगी की निगाह से देखा, मगर कुछ कहने का इरादा मौकूफ़ कर दिया। असर की अजान हुई तो Moosa भी बड़े अब्बा और निहाल के साथ ही मस्जिद जाने को उठ खड़ा हुआ और अरशद भी शौक में साथ ही हो लिया। ज़ैनी अलबत्ता नैना के साथ खेल में मगन थी। क्या हुआ भाभी, तबीयत तो ठीक है ना? सीमा को उसकी ये लाताल्लुकी और बेजारी छलकाती खामोशी बहुत महसूस हुई थी, तभी किस कदर तशवीश से उसने इस्तफसार किया था। हम्म, कुछ नहीं, बस सर में मामूली सा दर्द है। उसने जान छुड़ाने की खातिर यूं ही बहाना कर दिया, मगर सीमा बेचारी सचमुच परेशान हो उठी। ओफो, मैं भी पागल हूँ, भला इतने लंबे सफ़र के बाद तो बंदा वैसे ही थक के चूर हो जाता है। जाएं आप अपने कमरे में जाकर आराम कर लें, अफ्तार तक तबीयत संभल जाएगी। सीमा जो उसकी सगी फुफ्फोज़ाद थी, उम्र में फ़कत एक आध साल ही उससे छोटी होगी, रवायती देवरानी नहीं थी, हमेशा बहुत खलूस मोहब्बत और चाह से मिलती थी, बल्कि वो तो उनकी वो शहरी और बहुत तरहदार अमीर कज़न थी जो बकौल निहाल बस Moosa भाई की किस्मत की यावरी से उन्हें मिल गई थी। जब ही आज तक सब ने उसे हमेशा बहुत अहमियत, मोहब्बत और अपनायत से ही नवाजा था, और कोई इस वक्त होता तो Iman कभी भी उससे ये अपनी मौजूदगी में काम का इतना लोड छोड़कर खुद आराम करने ना जाती। मगर इस वक्त मूड ही कुछ इतना ख़राब था कि अजीब सी संगदिली, बेहिसी और तलखी रगोपै में भागती दौड़ती फिर रही थी। जब ही मुरव्वत से काम लिए बगैर उठकर अपने कमरे में आ गई। अभी लेटे हुए कुछ ही देर हुई थी जब ज़ैनी खेल से उकता कर भागती हुई उसके पास आ गई। What happened मामा, आप इस वक्त क्यों लेटी हुई हैं? बिस्तर पे चढ़कर उसके सराने बैठते हुए वो अपने नन्हे से हाथों से उसका चेहरा टटोल कर मासूमियत से बोली थी, मगर Iman ने जैसे सख्त बरहम होकर फट पड़ी थी। तो और क्या चाहती हो, डांस करने लगूं ना? नॉनसेंस, अब मेरी दो घड़ी सुकून से लेटने पे भी पाबंदी लग गई है। जिंदगी जहन्नुम बना के रखती है मुसीबतों ने। लाल सुर्ख आंखों से ज़ैनी को घूरती वो हलक तक बेजार नजर आ रही थी। ज़ैनी बहुत सहम कर उसका ये गुस्सा देख रही थी, फिर जरा सी हिम्मत मुज्तमा करके रोहानसी होकर बोली, छोटी मामा कह रही थी कि आपके सर में दर्द है, मैं दबा दूं? ज़ैनी ने सीमा का हवाला दिया। उसका चेहरा देखकर लगता था किसी भी पल फूट फूट कर रो पड़ेगी।
तुम मेरा गला दबा दो, ये बहुत अच्छी बात होगी। Iman एक बार फिर फाड़ खाने को दौड़ी। उसका बस नहीं चल रहा था सब कुछ तहस नहस करते। अजीब सी बेबसी और झुंझुलाहट बेमायगी के एहसास समेत उसके असाब को तनाव का शिकार कर रहे थे। जैनी कुछ और सहम कर रुक गई। मोटी मोटी आंखों में मौजूद आंसू अब पलकों की दहलीज फलांगने को थे। उस मोहब्बत करने वाली मेहरबान सी माँ का यह अनोखा रूप हैरान परेशान कर चुका था। जैनी बेटा, आप बाहर भाई के पास जाओ, वो पॉपकॉर्न लाया है, आप भी ले लो जाके। Moosa की संजीदा सी आवाज़ सुनकर Iman ने चेहरे का रुख इंतहाई बेजारी समेत मोड़ लिया। हम ज़रा तुम्हारी मामा से दो दो हाथ कर लें। अगली बात दनिस्ता उसने आहिस्तगी से कही थी, मगर Iman ने फिर भी सुन ली और जहर खुन सा अंदाज फैलता हुआ महसूस हुआ। हाँ भाई मिसेज, आपकी नाराज़गी हमसे है कि बच्चों से। इस वक्त मैं किसी किस्म का लेक्चर सुनने के मूड में नहीं हूँ, बराह करम खामोश ही रहें। नहायत बदतमीजी से कहते Iman ने बाकायदा दोनों हाथ जोड़ दिए तो Moosa के चेहरे पे एकदम तनाव सा आ गया। उसने रुक कर तपती हुई नज़रों समेत Iman का तज़हीक आमेज़ अंदाज़ देखा और कुछ कहे बिना लब भींचे एक झटके से कमरे से पलट कर निकल गया। Iman ध्यान दिए बगैर तकिए में दोबारा मुंह घुसेड़ चुकी थी। चांद रात मुबारक हो भाभी। सीमा के पुरज़ोर इसरार पे वो मारे बंधे छत पे आई थी, मगर इस तरह कि उस पर जैसे कोई अजीम एहसान कर रही हो। चांद नज़र आ जाने की इत्तला टीवी के ज़रिए तो मिल ही चुकी थी, बस अपनी आंखों से चांद देखने की जो मखसूस रवायत थी उसे पूरा करने को वो सब छत पे मौजूद थे। सब ने ही एक दूसरे को गले लगाकर मुबारकबाद दी थी, जबकि वो बहुत ठुस सी खड़ी, बहुत बेगाना और लाताल्लुक महसूस हो रही थी। क्या याद करेंगे Moosa हयात कि आपने अपना फैसला किसी पे ज़बरदस्ती मुसल्लत किया था और फिर कैसा भुगतान भुगता था। कुछ फासले पे खड़े निहाल से गले मिलते Moosa को सुलगती नज़रों से देखते उसने बहुत तनफ़्फ़ुर समेत सोचा। अपने इस रवैये से वो गोया Moosa को उसकी ज़्यादती का भरपूर एहसास बख्श कर आइंदा के लिए मोहतात करना चाह रही थी, ताकि वो फिर इस तरह कोई भी अपना रवैया उस पर मुसल्लत करने से कबल सौ मरतबा ज़रूर सोचे। अरे चांद तो उन्हें कब का मुबारक हो चुका है। मेरी भूली भाभी। सीमा की बात पे Moosa का फिल फौर मुतवज्जा हुआ लहजा खासा फ्रेश और सुलह जो किस्म का था। लबों पे मायनी खेज मुस्कुराहट थी। ये आपकी नहीं, आसमान के चांद की बात कर रही है। निहाल भी उसका ही भाई था। बात की गहराई समझकर शरारत को तूल दिया। जवाबन Moosa जोर से हंसने लगा। अरे जनाब, वो चांद हमारे रुख रोशन के सामने मांद पड़ जाता है। वैसे भी उन्हें तो इस चांद से गर्ज है, क्यों वाइफ? मूसा उसकी बेएतनाई झलकाते दिलकश चेहरे को नरम लौ देती निगाहों की ज़द पे रख के शगुफ्तगी से बोला। Iman ने किसी कदर नाराज़गी और नखुवत समेत उसे देखकर निगाह का जाविया बदल लिया। अहम, निहाल मसनूई अंदाज में खांसने लगा और यही अंदाज मूसा को एक आंख नहीं भाया, जब ही जज्बाती होकर बोला, यकीन नहीं आ रहा इसे, बताओ इन्हें ज़ौजा मोहतरमा, क्या सच नहीं है? बता दो जालिम समाज को आज सब कुछ। मूसा ने बिल्कुल फिल्मी अंदाज में डायलॉग झाड़ा। सीमा और निहाल हंसी जब्त करते सुर्ख हो गए तो Iman गुस्से की ज्यादती से बोलो, बेवकूफ़ लड़की, वरना ये गलत समझकर गलतफहमी का शिकार हो सकते हैं। मोहब्बत और मान भरा शोख खनकता हुआ लहजा, साबका किसी भी तलखी और रंजिश से पाक, उसका हलक तक कड़वा हो गया। यानी अपना मतलब निकाल कर वो उसकी नाराज़गी को कोई अहमियत देने को भी तैयार नहीं था। मखसूस मर्दाना चाल जिसे किसी भी कीमत पर उसे कामयाब नहीं होने देना था। उसने एक नज़र निहाल और सीमा के हंसते हुए चेहरों को देखा, फिर मूसा की गिरफ्त से अपना हाथ एक झटके से निकालती पांव पटकती हुई सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। रूठे हो तुम, तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना, बोलो ना। मूसा गुनगुनाते हुए उसके पीछे भागा आया और उसका हाथ पकड़ना चाहा, मगर Iman जल्दी से अपना हाथ बचाती धड़ाधड़ सीढ़ियां उतर गई। भाई, भाभी वाकई खफा हैं आपसे, निहाल अज तशवीश में घिर कर बोला। Iman के चेहरे के तासुरात ने उसे परेशान कर छोड़ा था। हाँ नहीं तो, मूसा बौखलाया, फिर खुद को संभाल कर सीमा की तरफ मुतवज्जा हुआ। नैना और जैनी को लेकर फटाफट नीचे आ जाओ, फिर चूड़ियां पहनने जाना है, चलो बच्चों। वो लम्हे के हजारवें हिस्से में खुद पे संजीदगी का खोल चढ़ाकर बात बदल गया तो निहाल को भी जरूरत नहीं हुई थी मजीद कुछ पूछने की। अभी तक खफा हो? मूसा ने उसका रुख फेरे देखा तो चलता हुआ करीब आ गया। वो किसी और ध्यान में थी, जरा सा चौंकी, उसे एक नज़र देखा मगर जवाब नहीं दिया और सोते हुए अरशद के रेशमी बालों में उंगलियां फेरती रही। तुमने चूड़ियां भी नहीं पहनी, ना मेहंदी लगवाई, नाराज़गी मुझसे है, इन सब खुशियों से क्यों मुंह मोड़ रही हो? फिर अब्बा जी, अम्मा और बाकी सब क्या सोचेंगे? वो उसके नज़दीक आ बैठा। Iman तब भी खामोश रही और ख़ुद को लाताल्लुक जाहिर करती रही, मगर अंदर से सुलगते हुए। अपने वालिदैन का एहसास है, मेरे मम्मा पापा का बिल्कुल नहीं। मूसा ने उसके चेहरे पे खुफकी के तासुर को देखा और मुस्कुरा दिया। यार सुबह ईद है, इसके अलावा एक और बात है बहुत ख़ास, प्रॉमिस, सुनोगी तो सारी खुफकी भूल जाओगी। मूसा उस पर झुका और शानों से थाम कर ज़बरदस्ती उसका रुख अपनी जानिब किया और यही गज़ब हुआ था। Don't touch me. वो जैसे धाड़ी थी। मूसा की ये जसारत उसे आग बगोला करने को काफ़ी थी। एमी, Moosa ने चंद लम्हों की नागवारियत को झटक कर एक बार फिर नरमी से पुकारा। गो के उसके अंदाज, उसका तनफ़्फ़ुर, उसे तौहीन का बहुत सुलगता हुआ एहसास छू कर गुजरा था, मगर वो अपनी ज़्यादती, चाहे वो मामूली ही क्यों ना हो, उसका अजाला करना चाह रहा था। जब ही पिछले दो तीन दिनों से उसकी हर बदतमीज़ी को भी खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर रहा था। अब छोड़ भी दो यार ये खामखा की नाराज़गी। तुम जानती हो ना कितनी मोहब्बत करता हूँ एमी डार्लिंग तुमसे। कल ईद है, वो लोग भी एक दूसरे को मना रहे हैं जो सालों से खफा थे। तुम उल्टा नाराज़ हो बैठी हो। Moosa ने बहुत नरमी और हलावत से कहते उसके चेहरे के गिर्द झूलती लट को छेड़ते हुए मुस्कुरा कर कहा। तो Iman ने जवाबन फुनकारती हुई नज़रों से उसे घूरा था और उसका हाथ झटकते हुए एक झटके से उठकर खड़ी हो गई। आपको जहां तक अपनी बात मनवानी थी वो आप मनवा चुके हैं। एक बात मैं आप पे वाज़ेह कर दूं, मुझे मुतलिकुल हन्नान किस्म के मर्दों से शदीद किस्म की नफ़रत है, समझे आप? जिस कदर भी उसका लहजा तज़हीक और तलखी का अंसर लिए हुए था, उससे बढ़कर उसके चेहरे के तासुरात में झलकती वो नफ़रत और हकारत और बेकानगी थी जिसने Moosa हयात को गंग कर छोड़ा था। अपनी बात मुकम्मल करके वो रुकी नहीं थी। पलट कर बेड से उतरी और वॉशरूम में बंद हो गई और दरवाज़ा एक धमाके से बंद कर दिया। Moosa बस साकित बैठा था। अब्बा और निहाल के साथ Moosa ईदगाह से नमाज के बाद लौटा तो सफ़ेद सिल्की गरारे में मलबूस अम्मा अपनी मुकम्मल तैयारी के साथ तख्त पे मौजूद थीं। कुछ फासले पे रेड बनारसी काम से मुज़य्यन खूबसूरत साड़ी में सजी बनी समिया भी छोटी बच्ची को गोद में लिए शीर खोरमा खिला रही थी। दोनों बच्चे भागकर Moosa से लिपटे थे। ईदी बाबा ईदी, ओके ओके देते हैं जानू, पहले ग्रैंड पा से तो निकलवाओ ना, फिर हमसे और चाचू से भी मिलेगी। उसने हंसकर सोफे पे बैठे अब्बा जी को देखा जो उसकी चालाकी पे मुस्कुराए थे। फिर चारों बच्चों को इशारे से करीब बुलाकर जेब से सौ सौ के चार नोट निकालकर चारों को बारी बारी प्यार करने के बाद उनके हवाले कर दिए। अरे भाई Iman कहाँ है, नजर नहीं आई सुबह से। सीमा को पाँच सौ ईदी देते हुए उन्होंने Iman की कमी को फौरी महसूस किया। Moosa ने बेइख्तियार नजरें चुरा कर लब भींचे थे। सुबह जब वो ईद की नमाज के लिए जा रहा था, वो बच्चों को तैयार कर रही थी। उसके बाद भी अगर खुद तैयार होना शुरू होती तो अब तक लाजमन उसे सबके साथ यहाँ मौजूद होना चाहिए था। मैं देखता हूँ, वो उठते हुए बोला। ध्यान से भाई, सिर्फ देखने पे इक्तफा कीजिएगा, कहीं होश ना उड़वा बैठिएगा, जैसे हमारे होश उड़ रहे हैं अपनी मोहतरमा को देख के। निहाल बहुत रुगबत से गुलाब जामुन खाते हुए तिरछी निगाहों से सीमा को देखकर Moosa से बोला।
इस बहुत लतीफ़ पैराए में किए गए मजाक पे मूसा मुस्कुराहट जब्त करता हुआ अंदर आ गया। वो मैरून और गोल्डन बनारसी साड़ी में अपने तबाह कुन हुस्न की ताबनाकियों समेत निगाहों को खैरा करती एक ही झलक में गोया उसके हवासों पे छा गई। निहाल की मजाक में कहीं बात सच साबित हो चुकी थी। मूसा चौखट पे ही खड़ा मबहूत सा उसे देखता चला गया। Iman ने लिपस्टिक का फाइनल टच देने के बाद मैचिंग का भारी नेकलेस उठाकर गले में पहनते हुए निगाहों की गर्मी को महसूस करते जैसे ही नज़र उठाई, आईने में मूसा को अतराफ से बेगाना होकर खुद में मगन देखकर महज एक पल को ठिठकी। आईने में ही दोनों की निगाहें चार हुई थीं। उसके बाद Iman ने भरपूर नखुवत समेत निगाह का जाविया बदल कर इसके बाद Iman ने भरपूर नखुवत समेत निगाह का जाविया बदल कर नेकलेस का हुक लगाना शुरू कर दिया, जबकि मूसा बेइख्तियार उसकी जानिब खींचा चला आया था। ईद का दिन है, गले हमको लगा कर मिलिए, रस्म दुनिया भी है, मौका भी, दस्तूर भी है। वो बहके हुए अंदाज में मुस्कुराया और उसके हाथ हटाकर खुद नेकलेस की हुक लगा दी। इससे पहले कि वो मज़ीद बेकाबू होकर कोई और जसारत करता, Iman साड़ी का पल्लू समेटती तेज़ी से उठकर फासले पे हो गई। मूसा के चेहरे पे मौजूद मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हो गई। कम ऑन मिसेस, ये खुफगी प्लस पाबंदी कब तक आखिर? उसके गुलाब चेहरे की सहर अंगेज खूबसूरती को सराहती निगाहों से देखता हुआ वो आह भर के किस कदर ऑफ मूड में बोला था। मैं कोई आपसे खफा नहीं हूँ, Iman ने तड़क कर कहते दराज खोलकर कंगन निकालकर हाथों में पहने। ओके, अगर खफा नहीं हो फिर तो कोई मसला है ही नहीं। मैं तुम्हें। मूसा ने उसकी साड़ी का ढलका हुआ पल्लू पकड़कर अचानक खींचा और बाहों में उसे भर के साथ लगाना चाहा था कि वो माही बे आप की मानिंद मचल कर उसकी गिरफ्त से निकली थी। मैंने कहा ना मत छुए मुझे, आपको असर क्यों नहीं होता आखिर? Iman का लहजा बेहद ख़राब था। मतलब क्या है तुम्हारा, खफा भी नहीं हो और ये मूसा? वो उसे दरिश्तगी समेत टोक गई और यूं ही उसे सर्द नज़रों से देखती अम्मा की पुकार पे पलट कर बाहर चली गई। तब मूसा अपने उमड़ते हुए तैश और जज्बात को दबाता खुद भी बाहर आ गया। उसे अम्मा और सीमा के साथ बैठे देखकर किसी कदर सुकून का सांस लिया। बाबा, हमें गोला गंडा खाना है, जैनी उसके पास आकर मचली थी। हाँ तो खा लो बाबा की जान, अगर पैसे ख़त्म हो गए हैं तो ये लो और ले लो, ऐश करो। मूसा ने फिदा होते हुए जेब से पचास का नोट निकालकर जैनी की मुट्ठी में दबाया तो Iman जो फयाजी के इस मुजाहरे को नागवारी से देख रही थी, बोले बगैर नहीं रही। कोई ज़रूरत नहीं है गोले गंडे खाने की, बीमार पड़ोगे तो मुसीबत मुझे ही पड़ेगी।
चुप करके बैठो। Moosa को घूर कर वो ज़ैनी पे बेदरेग बरसी जिसका मुंह ये सुनते ही लटक गया था। ओफो, कुछ नहीं होगा भाई, हर वक्त बच्चों के पीछे मत पड़ा करो। ईद का दिन है, इन्हें इंजॉय करने दो। Moosa ने पहले Iman के नो लिफ्ट वाले चेहरे को देखकर आहिस्तगी से टोका, फिर ज़ैनी को इशारा किया। वो तो खुशी से फौरन ही उड़नचू हो गई और फिर रिमोट उठाकर टीवी ऑन कर दिया, जबकि Iman दांत भींचते हुए तिलमिला कर रह गई। क्या बात है बच्ची, तेरी तबीयत तो ठीक है ना? परेशान उलझी हुई सी है जब से आई है। बड़ी अम्मा ने Iman को मुखातिब किया तो चैनल सर्चिंग में मसरूफ़ Moosa संभल कर बैठ गया कि Iman के सच उगलने की सूरत में अम्मा ने भी उसकी गोशमाली करनी थी। Iman ने उसके इस अलर्ट अंदाज को बगौर देखा था और चिढ़ाने वाले अंदाज में मुस्कुराते हुए जैसे उसी पल बदला चुकाने का सोच लिया। अपने बेटे से पूछे अम्मा, इन्होंने ही खफा किया है मुझे। वो खूब आगाह थी अपनी अहमियत से, जब ही ठिनक कर बोली थी। Moosa हाथ में रिमोट लिए आंखों ही आंखों में उसे बाज रखने का इशारा करता रहा, मगर वो साफ नज़रअंदाज कर गई। क्या मतलब, लड़ाई हुई है तुम्हारी दोनों की? बड़ी अम्मा तो सही मानों में सवैयां खाना भूल गई। Moosa ने पहलू बदल कर जुज़बुज़ होते हुए Iman को घूरा और ख़ुद मैदान में उतरा अपनी सफाई को। मजाक कर रही है अम्मा, भला मैं इससे लड़ाई कर सकता हूँ? इसका तो अभी तक इतना बड़ा एहसान ही मेरे सर से नहीं उतरा। Iman को अम्मा से नज़र बचाकर आंख मारता हुआ वो शरारत से भरपूर मुस्कुराहट समेत मायनी खेजी से बोला। Iman ने सटपटा कर पहले अम्मा को फिर उसे देखा और उसकी इस खबासत के मुजाहरे पे वो अपना एतमाद बहरहाल चंद लम्हों को ही सही ज़ाइल ज़रूर कर चुकी थी और Moosa भी तो यही चाहता था, सो बात पलटने में कामयाब हो गया। रही सही कसर निहाल ने उसकी बात उचक कर निकाल दी। अरे कौन सा एहसान भाई जिसके बोझ तले आप जैसा रसीला बेचारा आज तक दबा हुआ है। अरे तुम्हें याद नहीं? Moosa ने जवाबन हैरान होने की शानदार अदाकारी की। मुझे तो हर दम ज़ौजा मोहतरमा का एहसान कुछ इस अंदाज में दबा के रखता है कि सांस भी मुश्किल से लेता हूँ। हाय याद नहीं, इतने सारे प्रपोजल्स में से इन्होंने मुझे कबूलियत की सनद बख्श कर अपना ज़ेर बार कर लिया था, मगर अब ये चाहे लाख इनकार करें, हकीकत को छुपा नहीं सकती कि तब ये सिर्फ मेरी खूबसूरती और मर्दाना वजाहत से मुतासिर हुई थी। ज़ाहिर ख़ानदान तो क्या, ख़ानदान से बाहर भी उन्हें मुझ जैसा शानदार, खूबरू और वजीह नौजवान कोई दूसरा जो नज़र नहीं आया था। लबों की तराश में दिलकश मुस्कान लिए वो नरम लौ देती निगाहों से उसे देखता हुआ कह रहा था। मोहब्बत की फवार में भीगा नरम गरम शरारती लहजा।
कुछ भी तो ऐसा नहीं था जिसमें तलखी या तमस्खुर का पहलू निकले, माँ सिवाय हल्की फुल्की शरारत या मजाक के। इसके बावजूद Iman का चेहरा लम्हों में पथरीली संजीदगी में ढला था। उस पर शोला बार किस्म की निगाह डालते हुए वो किसी की भी परवाह किए बगैर एक झटके समेत उठकर वहां से चली गई। उसके अंदाज से झलकती दुरुस्तगी और नागवारी ने यकलख्त उन सबको खामोश सा कर दिया। Moosa ने उनके चेहरों से मुस्कुराहट को गायब होते और हैरानगी के साथ तहय्युर और इस्तिजाब के साथ परेशानी को बिखरते देखा और सख्ती से लब भींच लिए। उसके ख्याल में Iman की यह बदतमीज़ी की इंतहा थी। भाई, I think भाभी ने हमारे इस मजाक को माइंड किया है। सबसे पहले निहाल ने ही कहा था। हाँ तो तुम्हें भी ख्याल करना चाहिए, अगर उसे ये मजाक नहीं पसंद तो फिर क्यों पीछा लेते हो? बड़ी अम्मा ने उल्टा उन्हें ही डांटना शुरू कर दिया। बाखुदा अम्मा, हमारा मकसद उन्हें हर्ट करना थोड़ी था। क्यों भाई? निहाल वाकई घबरा सा गया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है निहाल, Iman ने इस बात को माइंड नहीं किया, टेक it easy. वो अज़हद शर्मिंदगी से कहता उठ खड़ा हुआ। कमरे तक आते Moosa का दिमाग अच्छा खासा सुलग चुका था। तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? क्या समझती हो तुम आखिर खुद को? ये तुम्हारा ससुराल है, अम्मा अब्बा का घर नहीं है जो जी में आए करो और कोई तुम्हें कुछ ना कहे। Iman पलंग पे रुख फेरे बैठी कलाई में पड़ी चूड़ियों से खेल रही थी जब Moosa उसके सर पर पहुंचकर किसी कदर बरहमी से बोला, यही बात अगर मैं आपसे पूछूं तब? वो एक झटके से उठी और उसकी तेज नजरों में अपनी सर्द नजरें गाड़े हुए किसी कदर दुरुस्तगी समेत गोया हुई। एक पल को तो Moosa को इतना गुस्सा आया कि खुद पे जब्त करना मुहाल हुआ था। जी चाहा एक थप्पड़ तो जरूर ही लगा के हवासों में लौटा दे, मगर वो किसी भी कीमत पे बात बढ़ाना नहीं चाहता था, कम अज कम यहाँ। क्या मतलब? कौन सी बात? Moosa ने बहुत ज़ब्त का मुजाहरा किया, उसके बावजूद उसके लहजे में बहुत चुभन थी। आप क्या समझते हैं खुद को? वो गुर्रा कर बोली। किसने हक दिया आपको एक बेबुनियाद बात को लेकर मेरा मजाक उड़ाने का? वो चीखी थी। Iman, तमीज से बात करो, अगर तुम भूल रही हो कि तुम किससे मुखातिब हो तो मैं बता देता हूँ। Moosa ने उसे बाजुओं से पकड़कर एक जोरदार झटका दिया। इसकी जरूरत नहीं, मैं जानती हूँ कि आप मेरे मुतलिकुल हनान शौहर हैं जो इंतहा दर्जे का खुद पसंद इंसान है। That's it. वो अपना आप Moosa से छुड़ाते हुए पहले से भी बढ़कर बदतमीजी और तलखी से बोली। तब Moosa का हाथ उठते उठते रह गया। Iman ने बहुत तंजिया नजरों से उसे देखा था। रुक क्यों गए? Moosa ने बहुत सख्ती से दांत भींच कर रुख फेरा। बात पे बात इस इशू को हाईलाइट करके आप अपनी कौन सी हिस्स को तस्कीन पहुंचाते हैं? I don't know, जबकि मैं बारहा आपको ये बता चुकी हूँ कि इस वक्त Iman, it's a joke only, only a joke. क्या अब तुम्हें यह भी बताना पड़ेगा कि मैं मजाक कर रहा हूँ? Moosa को हकीकतन सदमा पहुंचा था।
ये मिसअंडरस्टैंडिंग आज उसे इतना खिफ़्फ़ कर चुकी थी कि जी मरने को चाह रहा था। हाँ नहीं है मुझे सेंस मजाक की, एक बंदे को आप बेबुनियाद बात पर बार बार रुगे देंगे तो क्या वो ठेस पहुंचने पे बिलबिलाए भी नहीं? और सही मानों में मुझे उस वक्त पे पछतावा है जब मैंने दूसरे प्रपोजल छोड़कर आपका इंतखाब किया था। काश मैंने होश के नाखून लिए होते, ऐसा ना किया होता तो आज इतनी शर्मिंदगी तो ना उठा रही होती। नफरत की ज्यादती से होंठ सकोड़ कर कहती वो Moosa को पूरी हस्ती समेत हिला के रख गई। Moosa की निगाहों से तासुफ और गैर यकीनी झलकी थी। जब वो बोला तो यही मलाल उसके लहजे से भी आया था। मुझे नहीं पता था Iman कि तुम्हारे दिल में मेरे इस बेजरर से मजाक के खिलाफ इतना अनाद, इस कदर बुग़्ज़ होगा। वो बहुत जब्त करते हुए भी फट पड़ा था। ये बुग़्ज़ किसने भरा है मेरे दिल में, इस पॉइंट पे भी गौर फरमा लेते तो अच्छा होता। Iman ने Moosa की आंखों में उतरी लाली और चेहरे की खतरनाक हद तक बढ़ी हुई संजीदगी को तनफ़्फ़ुर ज़दा नज़रों से देखते हुए जवाब दिया। Moosa ने अब की मर्तबा जवाब में कुछ नहीं कहा, अलबत्ता उसे कुछ देर देखते रहने के बाद बहुत आहिस्तगी से पलट कर बाहर चला गया। अपनी तैयारी करके रखना, सुबह हमें पहले टाइम निकलना है। रात सोने से कबल अपना तकिया दुरुस्त करते हुए Moosa ने उसे देखे बगैर खुश्क लहजे में कहा था। Iman ने पता नहीं ध्यान से सुना भी था या नहीं। उनकी पुप्पो के यहाँ रात के खाने पे दावत थी। वहां से लौटते रात के ग्यारह तो बज ही गए थे और सोने के लिए कमरे में आते तकरीबन बारह साढ़े बारह। Moosa तो लेटते ही मुंह तक चादर तान चुका था कि वहां दावत पे भी Iman का मूड बहाल तो बहरहाल नहीं हुआ था। अगर यहीं पे इक्तफ़ा होता तब भी अच्छी बात थी। लड़ाई की इब्तिदा से उसकी जानिब पेशरफ्त करता, बात को सुधारने की कोशिश करता मसरूफ़ Moosa भी आखिरी झड़प के बाद रुखाई का मुजाहरा करता रहा था। दोनों को मशरिक मगरिब बने देख कर भी ना महसूस करना अजीब बात होती। यही वजह थी कि वहाँ फुप्पो के अहले खाना के साथ साथ अम्मा अब्बा और निहाल सीमा से भी उनकी कशीदगी छुपी न रह सकी। मगर किसी को भी बताना मुनासिब नहीं समझा कि मियाँ बीवी में इस किस्म की बातें तो अक्सर ही हुआ करती हैं। रात का जाने कौन सा पहर था जब किसी एहसास ने Moosa को आंखें खोलने पर मजबूर कर दिया था। जब ज़रा हवास बहाल हुए तो ज़ैनी को बुरी तरह खांसते और रोते पाकर वो यकलख्त उठकर बैठ गया। हाँ, नीरी मुसीबत, जान को लगे हुए रोग, बकवास भी की थी कि ना खाओ फजूल चीजें। अब गला खराब हुआ है तो मेरे सर पे नहुसत फैलाने की जरूरत नहीं है। चैन सुकून गारत करके रख दिया है हडहरामों ने। बुरी तरह से सिसकती ज़ैनी को ज़बरदस्ती डांट पिलाने के बाद भी तैश कम नहीं हुआ तो दांत कचकचाते हुए उसे थप्पड़ रसीद कर दिया।
Moosa जो तब से लब भींचे उसे गरजते बरसते देख रहा था, उसका फिर से जैनी पर उठता हाथ देखकर मुश्तिल होकर भड़क गया। अगर तुम इसके लिए कुछ कर नहीं सकती तो उसे डांटने मारने की भी जरूरत नहीं है। नींद के खुमार से सुर्ख होती आंखों से बरसती जारहियत और कहर समा तासुरात Iman ने कदरे चौंक कर Moosa को देखा। फिर उबलते हुए दिमाग समेत बहुत नागवारी से बोली थी, हाँ तो फिर संभाल लें अब खुद ही, तब तो बड़ा बढ़ चढ़ के पैसे और इजाज़तें दी जा रही थी। हाँ संभाल लूंगा, तुम अपनी नींद खराब मत करो, इससे तुम्हें कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए। बिस्तर से निकलकर शर्ट पहनता हुआ वो अज़हद तलखी से कहता अगले ही लम्हे जैनी को उठाकर कमरे का दरवाज़ा खोलता बाहर चला गया। Iman को एक पल को उसके आतिश फिशानी मूड ने छिटकाया था, फिर तलखी से सर झटक दिया। हूँ, अभी दिमाग दुरुस्त हो जाएगा कुछ ही देर में, जब मोहतरमा हलक फाड़ फाड़ कर रोते हुए तिगनी का नाच नचाएंगी ना, तब भी मुझे ना बुलवाएं। वो करवट पे करवट बदलते हुए किलसती रही थी और वक्त बीतता रहा था। अलबत्ता उसे कोई बुलाने नहीं आया, यहाँ तक कि यूं ही जलते भुनते जहन के साथ उसे पता ही नहीं चल सका कि वो कब दोबारा नींद की आगोश में उतर गई। हालांकि मैंने कहा था कि कल तक रुक जाओ, मगर Moosa माना ही नहीं। हो सकता है बच्ची की ख़राब तबीयत से घबरा गया हो, हालांकि अब तो उसे भी अच्छा खासा अफाका है। अगली सुबह नाश्ते के बाद वो जाने की मुकम्मल तैयारी समेत सहन में मौजूद थे, जब बड़ी अम्मा ने Iman को लिपटा कर पेशानी पे प्यार करते हुए कहा, हमें भी तो कल जाना है शहर दावत में, तुम्हारे माँ बाप के घर इकट्ठे ही चलते। मगर खैर। बड़ी अम्मा उसके चौंकने को महसूस किए बगैर सर पे हाथ फेरते हुए बात आई गई कर गई थी, मगर उसकी तसल्ली कैसे होती, वो तो बुरी तरह से चौंकी थी। क्या मतलब अम्मा, वो वो दावत तो कल गुजर नहीं गई? वो होंक होकर उन्हें देखने लगी। बड़ी अम्मा ने हैरानी से उसका उड़ा उड़ा चेहरा देखा। नहीं, तुम्हें नहीं पता बच्ची, वो दावत तो ईद के तीसरे दिन है। तुम्हारी माँ ने तुम्हें नहीं बताया? कह रही थी हर कोई अपने बाल बच्चों में ईद करना चाहता है, उस रोज भला इतनी दूर का सफर करके कोई कैसे आ पाएगा? सबकी आसानी को मद्देनजर रखना चाहिए। उन्होंने ममा की बात को दोहराते हुए उसकी ला इल्मी को अचंभे से देखा तो Iman गड़बड़ा कर नजरें चुराने लगी। हाँ बताया तो होगा, बस जहन से निकल गया। वो खज्जल से होकर वजाहत देने लगी और नज़र उठाकर अब्बा जी से मिलते Moosa को खजालत समेत देखा। आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि मम्मा ने गैदरिंग ईद के तीसरे दिन की है? गाड़ी में उसके मुकाबिल बैठने के थोड़ी देर बाद Iman किसी कदर खिफ़त ज़दा अंदाज में आहिस्तगी से बोली। Moosa की लाताल्लुकी और बेगानगी पूरी बात खुल जाने के बाद बहुत महसूस हो रही थी। गुस्सा जो इतने दिनों से दिमाग ख़राब करके खामखा माहौल भी ख़राब करता रहा था, अब जैसे मिनटों में उड़ाकर उसकी झुंझुलाहट और खुफकी में वो सबसे ज़्यादा Moosa से ही मिसबिहेव कर चुकी थी।
Moosa ने उसकी बात को सुना था और सुनकर इग्नोर कर दिया था। Iman को उसकी ये लातालुकी और बेनियाजी हद से ज़्यादा महसूस हुई तो अंदर तशवीश गहरी हो गई। उसकी फराख पेशानी की उभरी हुई नस को खाइफ नज़रों से देखते Iman ने लब भींच लिए। ये सोचकर कि वो गुस्से में है, Iman का दिल घबराने लगा। Moosa, कम अज़ कम आपको मुझे ये बताना ज़रूर चाहिए था। कुछ देर की खामोशी के बाद Iman ने बेचैन होकर फिर से उसे मुखातिब किया था, मगर अब की मर्तबा उसे Moosa का बहुत शदीद रद्द अमल का सामना करना पड़ा। Moosa ने एक ज़बरदस्त झटके समेत पहले उसका हाथ अपने हाथ से झटका था, फिर उसी कदर बरहमी समेत फुनकारते हुए बोला, अपने आप में रहें, अगले बंदे के मजाज और मूड को देखकर बात किया करें। हर वक्त ही किसी का मूड नाज उठाने और रोमांस करने का हो ये ज़रूरी नहीं, समझिए आप? उफ, इस कदर इंसल्ट, इस कदर सुबकी महसूस की थी Iman ने कि उसे अपना पूरा वजूद जलकर खाकस्तर होता महसूस हुआ। तौहीन का ऐसा तेज़ एहसास उसकी आंखों में मारे खिफ़त के आंसू भी न आ पाए। वो जहाँ की तहाँ बैठी पत्थर हो गई। Moosa के लहजे से अगर सिर्फ नाराज़गी झलकती तो वो हरगिज़ माइंड न करती, मगर उसने तो बैठे बिठाए उसे लम्हों में इतना हकीर कर दिया था कि वो बस हैरान हैरान सी उसे देखती रह गई थी। Moosa ऐसा मुंतकिम मजाज होगा वो सोच भी नहीं सकती थी। उन गुजरे हुए छः सालों में वो हमेशा उससे उसके गुरेज और शर्म हया के मखसूस लिए दिए अंदाज पे हमेशा शिकवे करता आया था और उंगलियों पे भी नहीं गिन सकता था जब जब Iman ने खुद से बढ़कर इस किस्म की कोई पेश रफ्त की हो। फिर भी अब उसकी इस हरकत पे वो इस तरह उसे रुगेद के रख गया था कि Iman अपने वजूद को हवाओं में मुअल्लिक महसूस कर रही थी। हालांकि अपनी अपनी जगह दोनों ही गलत थे। पहले वो उसे डिसहार्ट कर चुकी थी तो अब Moosa ने अपने अल्फाज की संगीनी समेत उसे लहूलुहान कर दिया था। इसके बावजूद वो दोनों ही खुद को बेकसूर और फरीक सानी को कसूरवार गर्दानते हुए एक दूसरे से दूर होते जा रहे थे। खासी देर आंसू बहाकर Iman ने बहुत गैर महसूस अंदाज में दुपट्टे के पल्लू से रगड़ कर चेहरा साफ कर दिया और Moosa की तरफ रुख किए बिना आवाज़ की नमी पे काबू पाते हुए बोली थी, मुझे मम्मा की तरफ छोड़ दीजिए। बेफिक्र रहो, तुम ना भी कहती तब भी मुझे बहरहाल वहीं पहुंचाना था। जिस कदर शौक है तुम्हें वहां रहने का, अब उस शौक को जी भर के पूरा कर लो। जवाब में Moosa की सर्द गुर्राहट सुनाई दी। Iman की आंखें एक बार फिर आंसुओं से जल थल हो गईं। मेरे बच्चे तुम्हारे लिए किसी बोझ और मुसीबत की तरह हैं और मुझे अपना बोझ को लादने की बिल्कुल आदत नहीं है, सो उन्हें मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ। गाड़ी ममा के घर की सफ़ेद बुलंद इमारत के सामने रुकी। Iman ने सोई हुई जैनी को जैसे ही उठाना चाहा, Moosa ने बगैर किसी लिहाज और मुरव्वत के जैनी को उसके बाजुओं से छीन लिया था। Iman एकदम सर्द पड़ गई। Moosa के लहजे की तुंदी, बेरहमी और सफाकी ने उसे सूरत हाल की संगीनी का अदराक बख्शा तो आंखों तले जैसे अंधेरा सा छाने लगा। Moosa आप? मगर Moosa ने बहुत दुरुस्तगी समेत हाथ उठाकर गोया उसकी बात कता कर दी। अपना बैग लो, मैं लेट हो रहा हूँ। वो किसी कदर सर्दपन से बोला। Iman ने बेबसी की निगाह समेत उसे देखा और शदीद तौहीन महसूस करते हुए खुले दरवाजे से उतर गई। मम्मा, बाबा, मम्मा, अरशद चीखा था। शट अप! Iman ने अरशद को डांटते Moosa को छलकती आंखों से देखा था। अगले लम्हे गाड़ी उसकी नज़रों से ओझल हो गई। मम्मा और पापा उसे बच्चों और Moosa के बगैर देखकर चौंके थे, मगर उसने तसल्ली करा दी थी ये कहकर कि बच्चे फन लैंड जाने की जिद कर रहे थे, शाम को आ जाएंगे। मगर खुद अपना दिल उसका ठहर नहीं रहा था। उसका ख्याल था Moosa को बच्चों की जिद पे हथियार डालना पड़ेगा और अपना गुस्सा भूलना पड़ेगा, मगर जब वो शाम के बाद रात को भी नहीं आया तो सही मानों में वो चकरा कर रह गई थी। मामला इस हद तक बिगड़ जाएगा ये तो उसके वहमो गुमान में भी ना था। मामा के पूछने पे उसने बामुश्किल अपने आंसू जब्त किए थे। मुझे तो खुद नहीं पता मम्मा, वो क्यों नहीं आए। Moosa का सेल ऑफ जा रहा है, उसने टालने को कहा। अच्छा ठीक है, मैं खुद ट्राई करती हूँ। मम्मा चली गई थी। फिर उसे नहीं पता था कि मम्मा ने Moosa से बात की थी या नहीं। अगर की थी तो Moosa ने जवाब में क्या कहा। अलबत्ता मम्मा ने उसे दोबारा नहीं पूछा। अगले दिन और बहुत से मेहमानों के साथ अम्मा, अब्बा, सीमा और निहाल के अलावा रानिया के भी अपने ससुराल वालों समेत सब आ चुके थे और वो सब भी बाकियों की तरह अपने बच्चों और Moosa के बगैर देखकर सवाल पे सवाल करने लगे थे। Iman का दिमाग माउफ होने लगा। वो जो पहले कभी इस किस्म की सूरत हाल से दो चार नहीं हुई थी, हर बार ही पहले से ज़्यादा रूहान सी हो गई। मगर जब अम्मा और ममा ने ज़रा सख्ती से इस्तफसार किया तो किसी भी तरह वो ख़ुद पे कंट्रोल नहीं रख सकी और उनके कांधे पे सर रखे बिलख उठी थी और धुआंधार अंदाज में हुए सारे वाकयात उन्हें बताती चली गई। ओह, महज इतनी सी बात पे खफा है वो गधा। अम्मा हैरानगी के साथ खिफ़त से भी दो चार हो गई, यानी हद हो गई है, लड़के का दिमाग तो ठिकाने ही ना नहीं है। बताओ भला, इतनी जरूरत उसकी कि बच्चे छीन लिए, घर से निकाल दिया। बड़ी अम्मा बेचारगी से मम्मा से नजरें चुराने लगी। घर से नहीं निकाला अम्मा, बस वापसी पे यहीं छोड़ दिया, ये कहकर कि यहाँ रहने का शौक पूरा करो।
वो सटपटा कर बोली कि अपने तो तमाम जराइम मम्मा के खौफ से दानिस्ता सेंसर कर लिए थे, फिर भी बेटा ये है तो गलत हरकत ना, इतना शर्मिंदा करवाया है कि हद नहीं। तुम्हारे अब्बा को पता चले तो नजरें मिलाएं हम उनसे। वो हनूज तासु ज़दा थीं। फिर मम्मा को देखकर ढारस बंधाने के अंदाज में बोली, तुम फिक्र मत करो सकीना, अभी हम जिंदा हैं, संभाल लेंगे इसे। तुम लोग बेफिक्र हो जाओ, अपनी बच्ची को खुद उसके घर छोड़ने जाऊंगी। साथ ही साहबजादे के भी कान खींचूंगी कि वो होता कौन है मेरी भोली सी बच्ची से ये सलूक करने वाला। उनका गुस्सा बढ़ता जा रहा था। मैं ऐसे नहीं जाऊंगी, इतनी इंसल्ट की है उन्होंने मेरी। वो जुस्बुस होके मिनमिनाई। क्या मतलब है Iman, खामखा बात को मत बढ़ाओ, पूरा खानदान जमा है, एक जरा सी बात का बदंगड़ बनते देर नहीं लगेगी। अभी तो हमने तुम्हारे डैडी और भाई साहब को भी नहीं बताया है, क्या फ़ायदा बात को तूल देने का, फिर वो बच्चा अकेला तो ऐसी हरकत करने से रहा। तुमने भी लाजमन कोई फजूल हरकत की होगी। मम्मा के इस कदर दुरुस्त कयास और ज़बरदस्त झाड़ पे Iman खाइब सी हो गई थी, मगर बिलबिलाती अना से भी आंखें नहीं चुराई जा सकती थी। उन्होंने कितने बुरे तरीके से इंसल्ट की है मेरी, आपको क्या पता। वो रूहान सी हो गई। ओफो, मियाँ बीवी में ऐसी लड़ाइयाँ होना आम बात है, इसका मतलब ये नहीं है कि यूं ऐंठ कर बैठ जाओ। जो भाभी बेगम कह रही हैं वही ठीक है, तुम बस चलने की तैयारी पकड़ो। मम्मा के लहजे में कोई गुंजाइश नहीं थी, उसे एकदम गुस्सा आ गया। दिल छोटा ना करो मेरी बच्ची, एक बार साथ तो चलो मेरे साथ, फिर देखना तुम्हारे सामने कैसे नाक से लकीरें निकलवाती हूँ उस फन्ने खान की। बड़ी अम्मा ने बिल्कुल बच्चों की तरह पुचकारा, तब वो कोई चारों न चार चुप हो गई। इतना तो बहरहाल वो भी जानती थी कि वो फन्ने खां नाक से लकीरें तो कभी नहीं निकालेगा। आप अम्मा, मैं तो समझा था आप भी अब्बा जी के साथ ही वापस चली गई होंगी। कॉल बेल के जवाब में दरवाज़ा खोलते ही उसने कहा, हालांकि आज से छुट्टियां ख़त्म हो चुकी थीं और ये उसके वर्किंग आवर्स थे। यकीनन बच्चों की वजह से घर पे नज़र आ रहा होगा। हाँ बच्चे, तुम तो दिल से चाहते होगे ना कि मैं उनके साथ ही चली गई होती, ताकि तुम्हारे रोशन कारनामे यूं ही हमारा नाम जगमगाते। उन्होंने गहरे तंज समेत कहते हुए उसे बेदरेग लताड़ के रख दिया। Moosa उनके मूड की तबाही को देखता जैसे मामले की तह तक पहुंचकर लब भींच गया। इतना तो बहरहाल समझ गया था कि ये हार फूल किस सिलसिले में पहनाए गए हैं। चलो धीरानी। अम्मा ने दरवाजे की चौखट से अंदर कदम रखने से कबल अपने पीछे तकरीबन छुपी खड़ी Iman को आगे किया तो जैसे Moosa उस पल उसकी आमद से आगाह होता शाकी निगाह अम्मा के गुस्सीले चेहरे पर डालता, दिल में उमड़ते गुस्से की लहर को दबाए पेशानी पे तेवरियां लिए साइड पे हो गया। कुछ शर्म कर लो। अम्मा ने उसके तासुरात की तब्दीली को बगौर देखने के बाद गिरफ्त करते हुए मलामत ज़रूरी समझी।
Iman माँ बेटे की गुफ्तगू सुनने को ठहरी नहीं थी। तेज़ी से चलती बच्चों के कमरे में आ गई। दोनों को ही वहां मौजूद ना पाकर उसका दिल एकदम घबरा सा गया। जल्दी से पलट कर भागने के अंदाज में बाहर आई तो लिविंग रूम से निकलता हुआ अरशद उसे देखकर एक पल को हैरान हुआ। फिर अगले ही पल बेताबी से दौड़ता हुआ आकर उसकी टांगों से लिपट गया। आप हमें छोड़कर कहाँ चली गई थी मम्मा? जैनी बहुत रोती थी और बाबा को बहुत तंग भी करती थी, वो बहुत गंदी है मम्मा। बाबा को ऑफिस भी नहीं जाने दिया, ना खुद स्कूल गई, बाबा बहुत परेशान थे। उसने यूं चटपट सारी खबर नशर की, गोया एक पल की ताखीर की तो उसके कहीं फिर से गायब होने का खदशा ना हो। Iman बेहद परेशान और टेंशन का शिकार होते हुए भी मासूमियत के इस मुजाहरे पे हल्की फुल्की होकर मुस्कुरा दी और झुक कर एक बार फिर अरशद को चूम लिया। अब तो आप कहीं नहीं जाएंगी ना मम्मा? बच्चा खौफज़दा होने के साथ गैर यकीनियत का भी शिकार हुआ था। Iman ने ठंडा सांस भरा और आहिस्तगी से सर को नफ़ी में जुम्बिश देते उठ खड़ी हुई। अम्मा तो उस सुलह के परचम को लहराने के बाद खुद वापस चली गई थी। Moosa ने अगर उसे कुछ जताया नहीं था तो किसी बात को भुलाकर दरगुजर से काम भी नहीं लिया। वो हनूज़ उससे ला ताल्लुकी का रवैया अपनाए हुए था, जबकि Iman गूंगू की कैफियत में थी। जाने क्यों उसके तौहीन आमेज़ रवैये को भुलाकर वो उसे मनाने का हौसला नहीं कर पाई। मामूलात तो वही थे, मगर ज़िंदगी पे एक जमूद सा तारी हो गया था। वही घर जहाँ Moosa की हमा वक्त की शोखियाँ और शरारतें ज़िंदगी के एहसास को जगाती थीं, वो छोटे बच्चों की मौजूदगी के बावजूद जैसे सन्नाटे का शिकार रहने लगा। Moosa की मसरूफियत तो वही थी, अलबत्ता वो जो काम से पहले दानिस्ता या ना दानिस्ता उसके नाम की पुकारें लगाया करता था, वो सिलसिला अब कहीं नहीं था। और इसी सिलसिले में जैसे ज़िंदगी थी वो तो जैसे एकदम फारिग हो गई, वो तो जैसे एकदम खाली हो गई। वो उससे खफा था, वरना इससे कबल तो Moosa को Iman के करीब होने के लिए बहानों हीलों की तलाश रहा करती थी। वो तो अब भी आस पास थी, बस वही लाताल्लुक और बेनियाज हो गया था। और वो जो उसकी वारफंगियों पे झुंझुलाते ना थका करती थी, अब उन्हीं को तलाशती उसकी बेएतनाई और बेरुखी को बर्दाश्त ना कर पा रही थी। Moosa ने इतनी मोहब्बतें दी थी, इतनी अहमियत दी थी कि वो भी जान ही ना पाई कि ख़ुद वो उसके नज़दीक क्या अहमियत हासिल कर चुका है। कब वो उससे इतनी मोहब्बत कर बैठी है कि अब उसकी ये बेगानगी नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है। बैठे बिठाए उसका बहुत सारा रोने को जी चाहने लगा। इतना भी बड़ा गुनाह नहीं था, फिर भला वो किस लिए इतनी कड़ी सज़ा दे रहा था। उस रोज़ तो हद हो गई। सुबह नाश्ते की टेबल पे अरशद को स्लाइस पे जैम लगा कर देते उसका एकदम से जी घबरा उठा।
मुंह पे हाथ रखे उबकाई रोकती गिरती पड़ती Iman बामुश्किल वॉश बेसिन तक पहुंची थी। खासी देर बाद सीधी हुई तो अरशद के साथ जैनी को भी घबराहट ज़दा चेहरों समेत अपने दाएं बाएं मौजूद पाया था। What happened मम्मा, क्या हो गया है आपको? आप तो रो भी रही हैं। उसकी सुर्ख होती नाक और आंखों से बहता पानी देखकर अरशद खुद भी रोने को तैयार था। नहीं चांद, रो नहीं रही हूँ। उसने भीगते गले पे काबू पाकर नरमी से अरशद की गाल सहलाकर अपने साथ लगाया। अरशद, जैनी, स्कूल नहीं जाना? तभी Moosa चेहरे पे ज़माने भर की संजीदगी लिए वॉश बेसिन के दरवाजे पे लम्हा भर को रुका था और पलट कर टेबल से सेल फोन और गाड़ी की चाबी उठाने लगा। बाबा, मम्मा को वॉमिटिंग हो रही है और मम्मा रो भी रही हैं, देखें ज़रा। अरशद उसे छोड़कर बाप के पास जाकर बाकायदा हाथ हिलाकर गहरी फिक्रमंदी और तशवीश से बोला। Iman किसी कदर गड़बड़ा गई, जबकि Moosa उसके चेहरे पे सर्द सी नज़र डालते हुए खफीफ से तंज से बोला था, सो मैं डॉक्टर थोड़ी हूँ कि उनके लिए दवाएं तजवीज़ करने बैठ जाऊं। ऑफ कोर्स उन्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। होंठ सुकोड़ कर कहते वो अरशद के साथ जैनी को भी बाहर आने का कहता पलट कर बाहर निकल गया। Iman बस फटी फटी आंखों से उसे देखती रह गई। डॉक्टर से चेकअप कराने के बाद उसका शक यकीन में बदल गया। घर आके वो बेदम से अंदाज में बिस्तर पर गिरी और आंसुओं को बहने को आज़ाद छोड़ दिया। जैनी और अरशद स्कूल से आने के बाद भूख का शोर मचाने लगे। तब वो खुद तरसी की इस कैफियत से बाहर निकली और तमाम हिम्मतों और कुव्वतों को मुज्तमा करके उन्हें सैंडविच बना कर दिए। खड़े होने की हिम्मत ना थी, सर चकरा रहा था तो दिल घबराहट का शिकार था। वो एक बार फिर बिस्तर पर आ गई। वो कुछ सोचना नहीं चाहती थी, मगर यादें तो ऑक्टोपस थीं जो जकड़ कर बेबस कर रही थीं। शादी को साल भी पूरा नहीं हुआ था जब अरशद साहब उसकी गोद को रौनक बख्शने आ मौजूद हुए थे। प्रेगनेंसी के पहले तीन चार महीने उसके लिए किसी आजमाइश से कम हरगिज़ नहीं हुआ करते थे। वॉमिटिंग ऐसी शदीद के दवा भी असर नहीं दिखाती थी। उस पे हर किस्म की स्मेल से अलग जी उलटता रहता। अरशद अभी सिर्फ छः माह का ही था जब वो एक बार फिर प्रेग्नेंट हो गई। उसकी तबीयत सुबह के वक्त इतनी ख़राब नहीं थी कि Moosa ऑफिस से छुट्टी कर लेता, मगर Moosa के जाने के बाद एकदम ही उसकी हालत बिगड़ गई थी। इतने छोटे बच्चे के साथ अपना ख्याल रखना उसके लिए गोया मुमकिन ही न रहा था। वो तो साथ वाले घर से खाला खतीजा आ गई थी, फिर उसकी हालत देखते हुए ही डॉक्टर के पास ले गई थी। वापसी पे जो खबर उसके साथ आई थी उसने कुछ इतना बदहवास किया था कि Moosa के ऑफिस से वापसी तक वो रो रो कर अपना हशर कर चुकी थी। अरशद अलग उसके ला ताल्लुकी और अदम तवज्जही का शिकार होता एहतिजाजन गला फाड़ रहा था।
अरे अरे क्या हो गया जनाब, खैरियत तो है ना? उसे बेड पर लेटे सिसकियां भरते देखकर Moosa भी घबरा सा गया था। ब्रीफ केस और कोट उजलत भरे अंदाज में सोफे पर उछालने के बाद वो उस पर झुक गया। Moosa, मैं फिर से एक्सपेक्ट कर रही हूँ। झिझक कर रोती वो यूं पुरमलाल अंदाज में बोली जैसे पता नहीं कौन सा अजीम नुकसान हो गया हो। ओह आई सी। Moosa जो उसे यूं रोते सिसकते देखकर अच्छा खासा परेशान हो चुका था, वजह मालूम होते ही मायनी खेजी से मुस्कुराया। इसमें हंसने की भला क्या बात है? Iman का तो आधा खून उसके मुस्कुराहट से ही जल गया था। ये बताएं जोजा, इसमें रोने वाली कौन सी बात है? उसके गाल से हिलाकर Moosa बहुत शोखी से बोला, अरशद अभी सिर्फ छह माह का है। वो जैसे जिच हुई थी। सो? Moosa ने अब्रू उचकाकर बेनियाजी से कांधे झटके। सो? वो उसके पुरसकून से सो कहने पे बेइख्तियार चीखी थी। मेजर ऑपरेशन से तशरीफ लाए थे आपके साहबजादे इस दुनिया में और मैं मरते मरते बची थी। तो यार इसमें मेरा तो फिर भी कोई कसूर नहीं, औलाद तो अल्लाह की देन है ना। तुम मुझसे आखिर झगड़ा क्यों कर रही हो? वो कान को जाकर बोला। फिर उसके दाएं बाएं दोनों बाजू रखकर उस पर झुकता हुआ किसी कदर शोखी से चहक कर मजीद गोया हुआ था। देखो ना भला इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? हमारे बच्चे तो जैसे आसमानों पर इसी इंतजार में चहलकदमी कर रहे थे कि उनके बाबा और मामा एक हो और उन्हें दुनिया में आने का बहाना मिले। उसके सरगोशी से मुशाबे धीमे लहजे की ख्वाबनाकी और गंभीरता तमाम तरशोखी और शरारत समेत उसे हिजाब आलूद खिफ़त से दो चार करती बेतहाशा सुर्ख कर गई। Moosa प्लीज़। वो उसकी आंच देती कुर्बत से बिदकती उन शोख बेकाबू होती निगाहों से पिघलती उसे परे धकेल कर शर्म की सुर्खियों से दहकता चेहरा हाथों में छुपा गई थी। तुम खामखा घबरा रही हो, हालांकि प्रेगनेंसी के दौरान तुम पहले से बढ़कर हसीन, दिलकश और चार्मिंग हो जाती हो। रियली नूर आ जाता है तुम्हारे चेहरे पे। वो उसका नरम गुदास हाथ अपने भारी पुरहिद्दत हाथों में दबाकर बोझल सरगोशी उसके समातों में उंडेलने लगा। तब Iman बुरी तरह ब्लश हुई, हया आमेज खुफकी से उसे खफीफ सा घूर कर बोली थी, इस किस्म की बातों से आप मुझे कायल नहीं कर सकते। बता रही हूँ, मुझे इतनी जल्दी दोबारा इस झंझट में नहीं पड़ना। वो झुंझुला कर बोली थी। तब Moosa अच्छा खासा चौंकते हुए कुछ हैरानी समेत उसे देखने लगा था। What you mean, क्या करोगी तुम? उसकी बड़ी बड़ी आंखों में तहय्युर उमड़ आया था। अबॉर्शन।
Iman ने खुद एतमाद रहते हुए भी जैसे Moosa को भग से उड़ा दिया था। व्हाट? वो दबे हुए लहजे में चिल्लाया था। पागल हो गई हो इमी? तुम जानती हो ये सरीह कत्ल है और मैं हरगिज़ हरगिज़ भी तुम्हें अपनी औलाद के कत्ल की इजाज़त नहीं दूंगा। ये बात तुम लिख के रख लो। वो यकायक ही गुस्से में आ गया था। तब Iman उसका ये तहक्कुम भरा अंदाज देखते हुए बिफर सी गई थी। मैं ऐसा ही करूंगी, आपने मुझे समझा क्या है? मैं इंसान हूं, भेड़ बकरी नहीं। मफाद होगा तो आपका, मेरा तो हर लिहाज से कबाड़ा ही है ना। Moosa ने तासुब से उसे देखा मगर तब खामोश रहा था। फिर बाद में उसने प्यार, नरमी और मोहब्बत समेत उसे समझा लिया था, ये वादा करके कि अगले बच्चे में वो कम अज़ कम पाँच साल का वक्फा ज़रूर देंगे, या फिर तब जब वो खुद ऐसा चाहेगी। और Iman पागल थी जो खुद से ऐसा चाहती। और अब जबकि ज़ैनब सिर्फ साढ़े तीन साल की थी कि वो एक बार फिर इस झंझट में पड़ गई थी। अगर उस शख्स के मजाज के मौसम ना बदले होते तो कितना लड़ती वो उससे, मगर वो उससे बात करना तो दरकिनार देखने का भी रवादार ना था। फिर भला वो कैसे और क्यों उससे शिकायतें करती। मम्मा रात हो गई है, खाना नहीं पकेगा? अरशद के बाकायदा बाजू हिलाकर किए गए इस्तफसार पे वो बाकायदा चौंकते हुए यादों के हसार से निकली थी। आप चलो बेटे, मम्मा कुछ इंतज़ाम करती हैं। उसे अंदाज़ा था एक एक सैंडविच के साथ खाने के बाद कई घंटे गुजरने पे अब उन नन्ही जानों को फिर से भूख लगना शुरू हो चुकी होगी। जब भी हिम्मत ना होते हुए भी वो खुद को घसीट कर किचन तक ले आई, मगर अंदर दाखिल होने पे उसे झटका लगा था। Moosa टेबल पे मौजूद प्लेटों में चिकन रोस्ट, नान कबाब, सालन और दही बल्ले वगैरह शॉपर खोल खोल कर प्लेटों में मुंतकिल कर रहा था। खाने की इश्तहा अंगेज खुशबुओं ने यकायक उसे एहसास बख्शा कि सुबह से उसका मैदा बिल्कुल खाली है। अरशद, सैनी, आके खाना खा लो बेटे। उसे देखकर भी नज़रअंदाज करते हुए Moosa ने बच्चों को पुकारते हुए चेयर संभाल ली थी। Iman को तौहीन के साथ साथ आंसुओं का गोला सा हलक में फंसता हुआ महसूस हुआ तो तेजी से पलट कर किचन से निकल गई। Moosa इत्मीनान से खाने में मसरूफ हो चुका था। बाबा, मम्मा को भी बुला लूं? अरशद के कहने पे उसका सर नफी में हिल गया था। मगर उन्हें भूख लगी होगी बाबा, आज मम्मा की तबीयत। अरशद, वो जोर से धाड़ा, खामोशी से खाना खाओ। अरशद एकदम सहम गया। उसकी हालत बेहद ख़राब थी। वॉमिटिंग के अलावा कमज़ोरी और नकाहत अलग। अब भी वो सिर्फ एक हफ्ते में ही निचड़ कर रह गई थी। साफ शफाफ उजली रंगत, जर्दी माइल, जबकि आंखों के गिर्द स्याह हल्के बेहद नुमाया होने लगे थे। इससे पहले भी वो दो मर्तबा ऐसी हालत से गुजरी थी, मगर तब Moosa की मोहब्बत, उसका साथ उसे ढारस दिए रहा था, मगर अब सूरत हाल मुख्तलिफ थी। Moosa की बेहिसी लाताल्लुकी अपने तमाम तर सफाकियों समेत उसके अंदर से ज़िंदगी की रमक को भी ख़त्म कर रही थी। इससे पहले ऐसी हालत में वो बात पे बात झुंझुलाती और हर दम बेजार रहा करती थी और सारी झुंझुलाहट Moosa नरमी प्यार से सह जाता था। तब वो कभी ज़ब्त खोकर तो कभी शर्मिंदगी से दो चार होती, उसी के कुशादा सीने में मुंह छुपाकर दिल का बोझ हल्का कर लिया करती थी। कैसे संभालता था वो इन दिनों उसे, जैसे वो कांच की बनी कोई गुड़िया हो। मगर आज मगर आजकल तबीयत पे छाई यासियत और मायूसी हर दम माजी की दिलफरेब लम्हात में पनाह लेने पे उकसाए रखती। यादें हमा वक्त उस पे बरसती और उसे गहरी अफसुर्दगी में मुब्तला किए रखती। इस वक्त भी दवा खाते हुए उसकी जहनी रो भटक सी गई थी। बात तो सुने मोहतरमा। वो Moosa की साइड से होकर दवाओं का शॉपर उठाने को झुकी थी, जब Moosa ने मुस्कुराहट ज़ब्त करते अचानक ही उसकी कलाई पर गिरफ्त मजबूत कर ली थी। छोड़े भाई, क्या मुसीबत है, जी ना चाहे तब भी ये मेडिसिन तो ज़रूर लेनी है। वो हस्बे आदत झुंझुला सी गई थी। ओहो यार, इतनी सी बात पे इतनी ज़्यादा नाराज़गी, अब भला बताओ इसमें यूं मुंह फुलाने की क्या बात है। वो उसका बसोरता हुआ अंदाज देखकर शरीर हुआ था। हाँ, ये सारी आजमाइशें ख़वातीन के लिए ही होती हैं। वो जल भुन गई। इस आजमाइश में कामयाबी से हमकनार होकर ख़वातीन ही अजीम दर्जा पा लेती हैं। लवली वाइफ, जो बाप को किसी तौर भी मयस्सर नहीं आ सकता। जन्नत आ जाती है आपके नाजुक कदमों तले। Moosa ने उसके रेशमी बाल सहलाकर नरमी से समझाया था। जवाबन Iman ने मुंह बगाड़ लिया। हाँ, इस किस्म की बातों में उलझा कर आपको अपना मतलब तो खूब निकालना आता है ना। वो नरूठेपन से बोली तो उसे देखते Moosa की खूबसूरत आंखें जज्बों से लौ देने लगी थीं। ये भी खूब कही, लगा दो अब सारे इल्ज़ाम मुझ गरीब पे, हालांकि खुदा गवाह है हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। क्या क्या? उसकी जो मायनी बात के जवाब में Iman तो शुश्तर हैरान भौंचका कर रह गई। गुस्से से मरने मारने पर उतर आई थी इस सरासर इल्ज़ाम पर। बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ जोजा, कसम से तुम्हारा ये मासूमियत भरा खूबसूरत हुस्न अगर मुझे ना बहकाए तो मैं भला शरीफ इंसान। Moosa Moosa. उसका शर्म से बुरा हाल हो गया था। हाथ में आई हर शय उस पर फेंकती वो अपनी खजालत को मिटाती रही। मम्मा, जैनी ने उसका बाजू झंझोड़ कर उसे चीख कर आवाज़ दी, तब वो हड़बड़ाते हुए धुंधली नज़रों से उसे देखने लगी। मम्मा, फ़ोन की बेल हो रही है, देखे ना किसका फ़ोन है। अरशद भी वहीं था, उसे उठना पड़ा था। सर्दियों का आगाज़ था जब गांव से बड़े अब्बा ने फ़ोन करके कहा था कि वो और ममा कुछ दिनों को वहां आकर रह लें। दरअसल उन्हीं दिनों सरमद भाई के सऊदिया मुकीम हो जाने पे ममा उन दिनों खासी बौखलाई हुई रहती थीं। इसके अलावा बड़े अब्बा उन्हीं दिनों ज़मीनों का बंटवारा करके पापा और फुप्पो का भी हिस्सा उनके हवाले करना चाह रहे थे। ऐसे में पापा तो बिजनेस की मसरूफियत की वजह से वक्त ही निकाल नहीं सकते थे, अलबत्ता उसे और ममा को जाने की इजाज़त ज़रूर दे दी थी। दोनों भाइयों में यूं तो बहुत इत्तफाक और मोहब्बत थी, मगर चूंकि अब बड़े अब्बा की सारी ही औलादें जवान और शादी के काबिल थीं, तो उनकी ख्वाहिश थी कि बहुओं और दामादों के घर आने से कबल हकदारों को असल हक पहुंचा कर ही अपने बच्चों को उनका हिस्सा दें, ताकि उनके बाद जायदाद की तकसीम पे झगड़े ना उठ खड़े हों। यूं तो अक्सर वह लोग ईद शब बारात पे भी वहाँ जाती थी, मगर इस मर्तबा का जाना कुछ अलग किस्म का था। अपने घर में इकलौते होने की बिना पर वो अच्छी खासी तन्हाई से शाकी रहा करती थी, जबकि उसके बरक्स यहाँ खूब रौनक और मोहब्बत की फ़िज़ा कायम थी। वो जितनी ज़िंदा दिल, मनमौजी और खुश मजाज थी, उसी कदर तन्हाई उसका मुकद्दर बन चुकी थी। एक सरमद भाई ही थे जो पहले तालीम और फिर जॉब के चक्कर में हमेशा बाहर ही रहे थे और अब तो शादी के बाद हमेशा हमेशा को वहीं के होकर रह गए थे। अलबत्ता बड़े अब्बा की हवेली में उनके दो बेटे और चार चार बेटियों के साथ खासा खुशगवार सा हंगामा मचा रहता था। उसका तो सही मानों में वहां आकर वापस जाने को जी ही नहीं चाहता था। इस मर्तबा भी सबसे ज़्यादा खुश वही थी, या फिर सीमा, राबिया और मधु जो फुप्पो और ताया अब्बा की बेटियां थीं और थोड़ी सी उम्र के फ़र्क के साथ उससे कुछ बड़ी छोटी। Iman यार, तुमने कभी अपनी आइंदा ज़िंदगी के मुतालिक नहीं सोचा? एक दिन राबिया ने उससे अचानक ही सवाल कर लिया था। हाँ, मैं मेडिकल लाइन में आना चाह रही हूँ, लेकिन मुझे तो इंजीनियर बनने का जुनून था, मगर पापा कहते हैं कि लड़कियों के लिए इस फील्ड में कुछ खास स्कोप नहीं है। अरे, वो उसके जवाब पे खुल कर हंसी, तब वो होंक हो गई थी। क्या हुआ? उसे अपना मुज़हिका उड़ाया जाना बहरहाल बुरा लगा था। भाई, हमारा मतलब शादी वादी के मुतल्लिक था, कोई आइडियल वगैरह? सीमा उससे कुछ कुरेदना चाहती थी। Iman ने आंखें सुकेड़ कर जैसे कुछ सोचा। जहाँ तक बंदे का ताल्लुक है तो यार गुड लुकिंग हो, इतना के साथ खड़ा अच्छा लगे, स्पेशली हाइट तो ज़रूर शानदार हो। उसने भरपूर तमकनत समेत कहते शान बेनियाजी से कांधे झटके। गुड आइडियल तो फिल्मी हीरो की खसूसियात वाला चाहिए, और कुछ? सीमा ने मुस्कुराहट दबाई थी। हाँ, सबसे अहम बात यह है कि आम लड़कियों की तरह मैं बिल्कुल भी तन्हा आदमी की ख्वाहां नहीं हूँ। भाई वो कितना ही शानदार क्यों ना हो, मुझे तो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहना पसंद है। तन्हाई में मेरा जी बहुत घबराता है, इस बात पे तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। वो अपनी सादगी और मासूमियत में उनकी आपसी मायनी खेज मुस्कुराहटों के तबादले पे ध्यान दिए बिना कह गई थी। गोया पहली बात पे कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। सीमा ने आंखें नचाई थी।
हाँ कह सकती हो, लेकिन दूसरी बात पर हरगिज़ नहीं। उसने फिर उसी सादगी से कह डाला था। कम ऑन यार, बंदे को हैंडसम तो ज़रूर होना चाहिए, वरना तुम्हारे साथ सूट नहीं करेगा। तन्हाई की फिक्र ना करो, शादी के बाद बच्चे तन्हाई दूर कर ही दिया करते हैं। फैमिली प्लानिंग यानी ज़्यादा बच्चे। और तब से उनसे बेवकूफ़ बनती Iman ने झींपते हुए उन्हें घूरा था। आखिर आपको मेरी शादी की इतनी जल्दी क्यों है मम्मा? वो उनकी पूरी बात सुने बगैर ही झुंझुला गई थी। ये जल्दी बिल्कुल नहीं है, अगले दो तीन महीनों में तुम उन्नीस साल की हो जाओगी और इस उम्र में तुम्हारा भाई था मेरी गोद में। ममा की मिसाल पे उसने खिफत से नजरें चुराई थी। वो और दौर था ममा, तब के महीने भी आज के साल जैसे थे। लोगों के पास और कोई काम भी तो नहीं होता था शादी के अलावा। मुझे अभी बहुत ज़्यादा पढ़ना है, उसने उन्हें देखकर शरारत से कहा था। अपने बड़े अब्बा की बेटियों को देख लो, कितनी छोटी छोटी उम्र में बच्चियों की शादियां कर दी। राबिया और सीमा भी तुम्हारी उम्र की हैं, जल्द शादियां हो जाएंगी उनकी भी। मम्मा ये कोई मुकाबला थोड़ी है। वो एक ही रट से जिच हो गई। बेटे अच्छे रिश्ते बार बार थोड़ी मिलते हैं। मिस्टर अहमद के देवर और शाह साहब के भतीजे के अलावा दुर्रानी साहब, वही जो तुम्हारे पापा के बेस्ट फ्रेंड हैं, उनके बेटे का भी प्रपोजल मौजूद है। तीनों ही लड़के बेहद काबिल हैं। असफर तो अमेरिका ले जाएगा बीवी को, जबकि एहसन कैप्टन है, काकोल में पोस्टिंग है। फरहान की जॉब सबसे बेहतरीन है, बैंक में आला ओहदे पे। सब के सब जिम्मेदार हैं और तीनों ही लड़कों के साथ ससुराली रिश्तों का झंझट नहीं है। तुम बहुत खुश रहोगी। इसके अलावा तुम्हारे बड़े अब्बा ने भी Moosa के लिए कहा है, मगर मैं तो इस हक में नहीं हूँ। दिल नहीं मानता बेटा। भले लड़का पढ़ा लिखा है, पुरकशिश जॉब है, मगर माहौल तो गांव का ही है ना। वो अपनी कह रही थी, मगर Iman तो उसी एक नुक्ते पे अटक गई थी। What? Moosa भाई का प्रपोजल भी है? उसे बेतहाशा हैरत ने आन घेरा। वो संजीदा बारोब सी शख्सियत का मालिक रिजर्व्ड सा Moosa, जिससे कभी सलाम दुआ से बढ़कर बात नहीं हो पाई थी, जो कमो बेश भी उससे उम्र में आठ दस साल तो ज़रूर ही बड़ा होगा, उसकी ज़ात में भला क्या दिलचस्पी रखता होगा। बहन भाइयों में वो सबसे बड़ा था। गांव आते जाते कभी कभार ही उससे सामना हुआ था कि पहले पढ़ाई फिर जॉब के सिलसिले में वो शहर में ही होता था, और जब कभी मुलाकात होती भी तो वो भी इतनी काबिल ज़िक्र हरगिज़ नहीं होती थी कि Iman किसी गलतफहमी या खुशफहमी का शिकार होती। तुम मुझे सोच कर जवाब देना कि तीनों लड़कों की तस्वीरें तुम्हारे बेड के दराज में रखती हैं, देख लेना। वो उसे सोचों में गलतान छोड़कर चली गई और जब चंद दिनों बाद उन्होंने उससे जवाब मांगा तो उसने Moosa हयात का नाम लेकर ममा को हैरान कर दिया था।
वो तो हैरत से गंग कितनी देर तक कुछ बोल नहीं सकी थी, फिर कदरे संभले हुए खुद कलामी के अंदाज में गोया हुई, मेरा ख्याल है तुम Moosa की पुरकशिश मर्दाना वजाहत और खूबरू से मुतासिर हो गई हो बेटा। बेटा वो मम्मा प्लीज़। वो जाने किस एहसास के ज़ेरे तहत बेतहाशा सुर्ख पड़ गई थी कि बिलाशुबा उनके गलत अंदाजे ने उसे तकलीफ़ पहुंचाई थी। वो तो कसम भी खाने को तैयार थी कि उसने आज तक ढंग से Moosa हयात को देखा भी नहीं था। एक तो उम्रों का इतना फ़र्क, दूसरा उसे कभी भूल कर भी इस किस्म का ख्याल भी नहीं आया था। मम्मा, मैं Moosa भाई के लिए इसलिए हाँ कह रही हूँ क्योंकि मुझे बड़ी फैमिली फैसिनेट करती है। आपको मुझे इतना तो जानना चाहिए था। उसके लहजे में शिकवा सा महसूस करके मम्मा खजल हो गई थी जब ही उसे गले लगाकर चटाचट प्यार कर लिया था। ओह सॉरी मेरा बेटा, ये मेरा मतलब हरगिज़ नहीं था, मैं तो तुम्हारी भलाई। खैर एनीवेज छोड़ो इस बात को, अल्लाह बस नसीब बहुत अच्छे करे तुम्हारे। उन्होंने नरमी से कहते उसके गाल तपके थे। वो फीके से अंदाज में मुस्कुराती, मगर उसे अंदाज़ा नहीं था कि माँ को बहुत आसानी से यकीन दिला देने वाली Iman उससे अगले मरहले को इतनी खुश असलूबी समेत तय नहीं कर पाएगी। और इसमें शक भी नहीं था कि उसकी ये फैसिनेशंस इतनी अजीब थी कि किसी का भी इससे इम्तिहान नहीं जा सका। या फिर दूसरी जानिब Moosa हयात ही कुछ ऐसा गैर मामूली और शानदार हुस्न रखता था कि उसके इस फैसले को हर किसी ने Moosa हयात की मर्दाना वजाहत की वजह ही लिया। जभी तो मंगनी की तकरीब पे ही राबिया उसे देखते ही शोखी से हंसी थी। अच्छा तो ये वजह थी, अब समझी। Iman हैरान रह गई थी, क्या मतलब? भाई मतलब मतलब छोड़ो, तुम ये बताओ हमारे वेरी इम्प्रेसिव पर्सनालिटी के मालिक भाई से तुम पहली बार कब मुतासिर हुई? वैसे वो सचमुच इतने डैशिंग हैं कि बंदा यूं ही दिल हारता हुआ भी अच्छा लग जाता है। यानी बंदे तो मरूब होते ही रहते हैं, बंदियों का तो मरूब होना लाजिम ठहरा। राबिया ने गुनगुना कर कहा था। वो सब उसकी सुने बगैर ही अपनी हाँके गई थी, जबकि वो चकरा सी गई थी। या अल्लाह, ये मैं किस मुसीबत में फंस गई हूँ। और उसने उन लोगों की गलतफहमी दूर भी करना चाही थी, मगर वही मामला हुआ था कि वो जितना इस मामले में इनकारी हो रही थी उसी कदर वो लोग मशकूक हो रही थी। भाई तुम डर क्यों रही हो, अब तो वो तुम्हारे हैं, इसमें हर्जी क्या है? सीमा ने भी उसे छेड़ा था तो Iman के अंदर अजीब सी झुंझुलाहट उतर आई थी। फिर मंगनी के फौरन ही बाद उसके एहतजाज की परवाह किए बगैर शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। मगर मुझे पढ़ना है अभी, उसने जिद होते हुए पांव पटके थे। बेफिक्र रहो मेरे भाई सारी पढ़ाइयाँ मिनटों में पढ़ा देंगे। राबिया ने चुटकी बजाकर जिस मायनी खेजी से आंख मारी थी, इसके बाद तो उसने तौबा कर ली थी कि किसी के सामने कुछ कहने से परहेज ही करेगी। फिर ऐसे ही दिनों में वो दिन भी बहुत जल्द आ गया जब वो मम्मा पापा से विदा होकर बहुत सारे अरमान सजाए Moosa हयात के हमराह उस हवेली में आ गई जिसकी रौनकें और मोहब्बतें उसे बहुत मुतासिर करती थीं। Thanks for this honour.
ऑफ वाइट शेरवानी, सफ़ेद शलवार और सर पर सुर्ख साफा बांधे मूसा हयात शहजादों से आन बान लिए जब पहली बार मुकम्मल इस्तेहकाक समेत उसके सामने आया तो सलाम के बाद रोनमाई में दिए कंगन उसे पहनाते हुए उसकी शोक आवाज़ पर वो खासा घबरा रही थी। उसकी लौ देती कुर्बतों में चौंक सी गई और ना चाहते हुए भी बोझल पलकें उठाकर उसे सवालिया निगाहों से देखा था। Thanks for what? Of course, अगर आप हमारा इंतखाब ना करती तो हमें और हमारी मोहब्बत को आज ये विसाल की घड़ियाँ क्यों कर नसीब होती। बामायनी नरम निगाहों में बहुत बेताबियाँ और बारफंगियाँ थीं। Iman की लंबी पलकें हया से लरस कर आरिज़ों पे साया फगन हो गईं। हिजाब आड़े आ गया था, वरना वो तो लाजमन मूसा हयात की गलतफहमी दूर कर देती, मगर फितरी झिझक शर्म हया ने उसे बोलने के काबिल ही कहाँ छोड़ा था। फिर तो जैसे मूसा हयात के हाथ उसे छेड़ने सताने का एक सुनहरा बहाना आ गया था। देख ले अम्मा अपने बेटे की खूब रुई का कमाल। एक नकचढ़ी मगरूर हसीना ने भी खुद से कहकर आपके सपूत का चुनाव किया। मोहब्बत इसी को तो कहते हैं। वो उसे छेड़ कर उसका गुस्सा, खजालत और बेबसी से सुर्ख पड़ता चेहरा बहुत दिलचस्पी से देखा करता था। नॉनसेंस, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। वो जिच हो जाती और मुतअद्दिद बार असल वजह उसे बताती, मगर मूसा हयात को तो मज़ा आया करता था। फिर वो भला क्यों बाज आ जाता। शादी से पहले मूसा हयात का जो तासुर था Iman के लिए, वो तो उससे यकसर मुख्तलिफ रूप में सामने आया था। शोखो शंग मजाज और बेहद पोलाइट किस्म के नेचर के साथ बिलाशुबा वो उसके लिए बेहतरीन शरीक हयात साबित हुआ था। उसकी यूनानी देवताओं की सी चौंका देने वाली पुरकशिश मकनातीसी शख्सियत उसे बिलाशुबा हज़ारों में भी मुमताज़ रखती थी और सबसे अहम बात यह कि वो अपनी शख्सियत के इस चार्म से अच्छी तरह आगाह भी था, मगर कभी भी मूसा हयात ने इस खूबसूरती का नाजायज़ इस्तेमाल नहीं किया था। Iman को तो वो यूं ही मजाक में छेड़ कर जिच किया करता था, मगर वो कतई नहीं जानता था कि इस मौजू पे उसका मजाक Iman को अच्छा नहीं लगता। वो अक्सर उससे उलझ जाया करती। मुंह धो रखें, कभी आईना खुद से ज़रूर देखिए। हाँ, बहुत हसीन है, अनोखी है, दुनिया से खूबसूरत। गुरूर किस बात का है, ये तो सरासर खुदा की तारीफ है। वो भड़क जाया करती। ऐसे वक्त में मूसा हयात बहुत एहतियात से उसका ध्यान हटा दिया करता था। ओफो बेगम साहिबा, एक बात पे ना अटक जाया करें, मैं तो यूं ही छेड़ता हूँ आपको, तो मत छेड़ा करें। वो झुंझुला जाती। खुदा को मानो लड़की, अगर तुम्हें नहीं छेड़ूंगा तो ये शौक क्या मोहल्ले की लड़कियों पे पूरा करूंगा? क्यों छित्तर लगवाने के दर पे हो? इतने हसीन बंदे की तवज्जो पे कोई पागल ही होगी जो छित्तर मारेगी। वो जल जाती। तो तुम मानती हो ये बात? वो फिर पटरी से उतर जाता।
वैसे तुम्हें पता है, तुम यूं जलती भुनती भी कितनी प्यारी लगती हो, मगर दूर दूर बैठकर बिल्कुल नहीं। और Iman उसके रोमांटिक मूड से खाइफ होती राह फरार ढूंढने लगती। सब कुछ यूं ही ठीक ठाक चल रहा था। पहला बिगाड़ तब पैदा हुआ जब शादी के बाद Moosa की छुट्टियां ख़त्म हुईं और Moosa ने उसे अपने साथ शहर ले जाना चाहा। Iman तो सुनते ही बिदक गई, हरगिज़ नहीं, मैं वहाँ तन्हा नहीं रहूँगी। Moosa ने सुबह रवानगी का कहकर उसे सामान पैक करने का कहा था। Iman ने बगैर सोचे समझे फट से इनकार कर दिया। तन्हा क्यों, मैं हूँगा ना तुम्हारे साथ। वो फिदासा होने लगा। हम्म, उसने मुंह बिगाड़ लिया। सिर्फ आप, और वो भी ऑफिस में। मैं भला पीछे दीवारों से बातें करूंगी? ना बाबा, मेरा तो दिल घबराता है अकेले। तुम कहो तो मैं ऑफिस जाना भी तर्क कर दूं। प्यार से कायद के फरमान, काम काम और काम को प्यार मोहब्बत और रोमांस में बदल दूं दिन रात लगातार। Moosa हयात ने एक बार फिर पटरी से उतरते हुए एक मशहूर ऐड की नकल उतारी, हस्ब मंशा तब्दीली के साथ, जबकि Iman का खिफ़त और हया से चेहरा सुर्ख हो गया था। Moosa चुप कर जाएं, बस मैं कहीं नहीं जा रही आपके साथ। उसके अज़ाइम सुनकर तो उसका इरादा और भी पुख्ता हुआ था। उठा कर ले जाऊंगा ज़बरदस्ती। सारे परमिट हासिल किए हैं मोहतरमा, इसीलिए नहीं शादी की थी कि तुम्हारे फराक में इतनी लंबी रातें तारे गिन गिन कर गुजारूं। बिल्कुल नहीं जाऊंगी, Moosa ने उसके लहजे की नकल उतारते हुए धमकाया था। मगर फिर Iman का मूड ख़राब होता देखकर बाकायदा मिन्नत पे उतर आया। देखो जालिम बीवी, कुछ ख्याल कर लो, इन चंद दिनों में ही इतना आदी हो गया हूँ तुम्हारा, वहाँ अब मेरा दिल किसी और शय में नहीं लगेगा। हूँ, आदी हो गया हूँ भाई, मैं चाय का कप हूँ ना, ना ही नसवार की पुड़िया, मस्के न लगाएं। Iman ने उसकी एक नहीं चलने दी थी। तुम इससे भी कुछ बढ़ के हो, बताऊं? वो उस पर झुका। Iman खिलखिलाते हुए उसे धकेल कर उसकी पहुंच से दूर हुई। फिर वही जीती थी। Moosa हयात का प्यार मोहब्बत बेताबी सब यूं ही बेकार गया। Moosa को तन्हा ही जाना पड़ा था। उसने तो बड़ी अम्मा के सामने Moosa के साथ जाने का सुनकर ही रोना शुरू कर दिया था। बहुत सेल्फिश और कठोर हो तुम लड़की। ए जालिम बीवी, तुमने तो साबित कर दिया कि तुमने वाकई मुझसे नहीं, मेरी बड़ी फैमिली और इस हवेली की रौनक से मुतासिर होकर शादी की है। जाते हुए Moosa उसकी फतह से सरशार अंदाज को देखकर खफा खफा सा बोला था और वो बेइख्तियार खिलखिलाई थी। Thank God आपको एतबार तो आया। उसने बेइख्तियार सुख का सांस भरा, मगर वो कहकर खुद ही फंस भी गई थी। क्या मतलब है तुम्हारा?
मूसा ठिठक सा गया, फिर उसे शानों से जकड़ कर अपने मुकाबिल करता सख्ती से बोला था, तो गोया ये सारा ढोंग तुमने इसीलिए रचाया है। वो उसकी आंखों में झांक कर गुस्से से चीखा, क्या मतलब? Iman उसके अंदाज की सख्ती पे घबरा सी गई। मतलब तुमने इस इल्ज़ाम से बचने के गर्ज से कि तुमने मेरा इंतखाब मूसा, वो उसकी बात कता करके चिल्लाई। वही सच है जो मैं आपको बता चुकी हूँ, ना ये ढोंग है ना वो। अच्छा, वो यकायक ठंडा पड़ गया। यानी तुम ये साबित करना चाह रही हो कि तुम्हें मुझसे रत्ती बराबर भी दिलचस्पी नहीं। मूसा एकदम बुझ कर रह गया। हम्म। Iman ने फिल फौर नफी में गर्दन हिलाई, मगर अंदाज में शरारत नुमाया थी। अब भी नहीं है तो क्या हुआ, हो तो सकती है। बंदे को मायूस बहरहाल नहीं होना चाहिए, बकौल शायर, पेवस्ता रह शजर से उम्मीदें बाहर रख। Iman ने गोया उसे चिढ़ाने के साथ साथ उम्मीद का सिरा भी थमाया। वो हौसला तो क्या पाता, अलबत्ता चिढ़ जरूर गया था। जब ही आंखें निकाल कर बोला, पछताओगी जोजा, एक दिन पछताओगी। अच्छा, वो हंसी थी, मगर कैसे? उसने जैसे मजा लिया था। हम छीन लेंगे तुमसे ये शान बेनियाजी, तुम मांगते फिरोगे अपना गुरूर हमसे। जवाबन वो झुक कर बैग उठाते हुए बहुत जाम से शेर पड़ता एड़ियों के बल घूम कर चला गया, जबकि Iman की जिच कर देने वाली हंसी की आवाज़ दूर तक उसका पीछा करती रही थी। लो, मैं हारा और तुम जीती, ऐ दुनिया की जालिम तरीन बीवी। महज एक हफ्ते बाद ही वो चेहरे पे ज़माने भर की बेबसी और झुंझुलाहट के आसार लिए बहुत आजिज़ होकर बोला था, मुझे क्या बताते हैं? Iman बेनियाजी का मुजाहरा करने को कांधे उचका कर बोली, दावे तो आपने किए थे मूसा हयात, हमने तो नहीं किए थे। किए थे तो पूरे भी ज़रूर करेंगे, मगर इस वक्त मसला और है। मूसा जवाबन खसियाहट के बगैर बड़े एतमाद से बोला था। Iman ने मुस्कुराहट दबाई। तुम चलो वहां मेरे साथ, तुम्हारे मसले का हल तो मैंने निकाल लिया है। मूसा ने Iman की आंखों के सामने चुटकी बजाई। अच्छा, मगर वो क्या? Iman ने आंखें फैलाकर हैरत का तासुर देना ज़रूरी ख्याल किया। वो ये कि अनकरीब तुम्हें अपने बच्चों में मसरूफ़ कर सकता हूँ, फिर तो तन्हाई का शिकवा नहीं रहेगा ना। मूसा की आंखों से अगर शरारत ना टपकती तो Iman शायद इतनी जल्दी बात की गहराई तक ना पहुंचती। शट अप। ब्लश होते हुए उसने हया आलूद गुलाब चेहरे को उसकी गुस्ताख निगाहों की चमक से बचाने को हाथों में ढांप लिया था। ईमा प्लीज़ यार, अब बस करो इस मजाक को, रियली मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। वो बहुत आजिज़ आकर बोला था। मगर ये मजाक नहीं है मूसा, हकीकत है, जिसे पता नहीं आप क्यों कबूल नहीं कर पा रहे हैं। हकीकत यही है कि आपके इंतखाब के वक्त मुझे कतई अंदाज़ा नहीं था कि आप इतने डैशिंग, स्मार्ट और हैंडसम होंगे। उसने इतनी संजीदगी से कहा कि मूसा का जी चाहा अपना सर पीट ले।
माय गॉड एमी, एक बात के पीछे क्यों पड़ जाती हो? वो भुन्ना उठा था, इसीलिए कि यही सच है। वो संजीदा थी। तुम्हारे इस सच की ऐसी की तैसी। एक बात सुन लो जोजा, तुम्हें कल हर सूरत मेरे साथ चलना होगा, वरना। वरना क्या? Iman ने उसे घूरा। वरना या तुम नहीं या मैं नहीं, वो कहकर हंसा था। अब बताएं क्या करूं मैं? वो उसे ले तो आया था, मगर वो एक दो दिनों में ही घबरा के रो पड़ी थी। देखो बेगम साहिबा, ये घर हमसाइयों का नहीं, तुम्हारा अपना है। इसे सजाओ संवारो, मेरे कपड़े धो, इस्त्री करो, खाना पकाओ, फिर भी टाइम बचे तो खुद को मेरे लिए दुल्हन की तरह संवार कर मेरा इंतजार करो। फिर मेरे आने पे मेरा दिल बहलाओ, टाइम गुजरने का पता भी नहीं चलेगा। Moosa ने उसकी नन्ही सी नाक दबाकर शरीर लहजे में कहा था। इनमें से एक भी काम मेरे मतलब का नहीं है, ना मुझे करना आता है। वो तंग आकर बोली थी। चलो बाकी सब काम छोड़कर आखिरी वाला कर लो, मैं तो तुम्हारे मतलब का हूं ना। फिर इसमें आइंदा की मसरूफियत के भी बहुत चांसेस हैं, यानी जितना ज़्यादा रोमांस उतने ज़्यादा बच्चे, फिर इतनी ही ज़्यादा मसरूफियत। वो एक बार फिर पटरी छोड़कर हंसने लगा। Moosa! वो उसकी फजूल गोई पे कानों की लो तक सुर्ख पड़ती उसके बाजू पे मुक्के मारने लगी। Moosa ने यूं ही हंसते हुए उसे बाजुओं के हसार में कैद कर लिया। फिर कुदरत को उसके तन्हाई पे रहम आ गया था कि महज एक माह ही उसे वहां आए हुए हुआ था कि वो प्रेग्नेंट हो गई थी। Moosa तो इतना खुश हुआ था कि बस दीवाना हुआ जा रहा था। देख लो बीवी, सारी कुर्बतों की बरकतें हैं। वो उसे छेड़ने से बाज नहीं रह सका था। Iman ब्लश हो गई थी, मगर फिर हर गुजरते दिन के साथ उसकी तबीयत पहले से ज़्यादा ख़राब होती चली गई। मम्मा और अम्मा ने अपने अपने तौर पर Iman को साथ ले जाना चाहा, मगर Moosa हयात राज़ी नहीं हुआ था। वो हर पल उसे अपनी निगाहों के सामने रखना चाहता था। कितनी अहम, कितनी ख़ास हो गई थी वो इन दिनों Moosa हयात के लिए। उसका बस न चलता वो एक पूरा जहां उसके कदमों तले रख देता। वो जहां पांव रखती Moosa अपनी पलकें बिछा दे, और जब अम्मा के सामने वो इसी किस्म के अल्ताफ़ात जाहिर करता तो Iman कितना खिफ़्फ़ हो जाया करती थी। आपको शर्म नहीं आती Moosa, अम्मा के सामने मत हाथ लगाया करें मुझे। अरे भाई, सहारा दे रहा था, रोमांस थोड़ी कर रहा था। वो हंसने लगा। फिर भी अम्मा भी तो है ना, वो ये काम तो वो भी कर सकते हैं। वो उलझ पड़ती उससे। ना भाई, मैं किसी पे एतमाद नहीं कर सकता, मुझे नुकसान से बहुत डर लगता है। फिर तुम्हें कुछ हो गया तो कहाँ से लाऊंगा मैं इतनी प्यारी बीवी। और शादी कर लीजिएगा, बच्चे भी मिल जाएंगे। वो कनूती होने लगी। हाँ बच्चे तो मिल जाएंगे, मगर बीवी तुम्हारे जैसी नहीं। एमी तुम खास हो यार, फिर मेरी मोहब्बत भी।
और वो शांत होने लगती, मुकम्मल महसूस करती खुद को। अरशद की पैदाइश तक अम्मा मुस्तकिल उसके साथ रहीं और जब वो उसे हॉस्पिटल ले जा रहा था तो Iman ने Moosa की घबराहट को बौखलाहटों में बदल दिया था। Moosa, मुझे लग रहा है मैं बस मरने वाली हूँ। और अरशद की पैदाइश के बाद जब उसे होश आया तो Moosa का हाथ थाम कर वो बेइख्तियार रो दी थी। उफ खुदाया, ये कितना मुश्किल है Moosa, प्लीज़ मुझसे प्रॉमिस करें आप मज़ीद बच्चे की ख्वाहिश नहीं करेंगे, ठीक है ना? वो वाकई इतना खौफज़दा हो गई थी कि Moosa से वादा लेने बैठ गई थी। ओके ओके। Moosa खज्जल सा होकर हंसा था। तुम देखो तो सही, हमारा वली अहद कैसा मासूम सा फरिश्ता लग रहा है, कितना क्यूटू है, समझ नहीं आ रही मुझ पे गया है या तुम पे। Moosa उसका ध्यान बटाने को बच्चे की तरफ उसकी तवज्जो मबजूल करने लगा। जितना भी क्यूट हो, बहरहाल ये तो तय है मैं ये अजियत कभी भुला नहीं सकती हूँ, ना इसे दोबारा सहने का हौसला रखती हूँ। Iman ने झुरझुरी ली थी। Moosa एक नज़र उसे देख कर रह गया, मगर चंद माह बाद जब वो फिर से प्रेग्नेंट हुई तो Moosa से कितना नाराज़ हो गई थी, इतनी खफा कि उससे कितने ही दिन गुस्से में सीधे मुंह बात नहीं की थी। और Moosa बेचारा उसे मना मना कर हारने लगा था। कैसे कैसे नाज नहीं उठाता था, उसके फूलों की तरह उसे रखा हुआ था। और अब अब वो इस हद तक बेजार था कि वो उसके सामने लम्हा लम्हा सुलग सुलग कर ख़त्म हो रही थी और वो बेपरवाह बना हुआ था। इतना बड़ा तो नहीं था उसका जुर्म, बस वो यकीनन उसके दिल से उतर गई थी और ये ख्याल इतना जानलेवा था कि वो रो रो कर भी नहीं थकती थी। बाबा, आज संडे है, आज हमें सी व्यू ले चलेंगे। Moosa नाश्ता करने के बाद न्यूज़पेपर देख रहा था जब अरशद ने जूस पीते हुए उसे मुखातिब किया। Moosa ने कुछ चौंक कर उसे यूं देखा जैसे बात को समझने में दुश्वारी हुई हो, फिर कुछ सोच कर इनकार कर दिया। सॉरी my सन, वो ऐसा है कि आज बाबा को बहुत ज़रूरी काम से कहीं जाना है। क्या ख्याल है नेक्स्ट संडे को ये प्रोग्राम डन कर लेते हैं इंशाल्लाह। उसका गाल सहला कर नरमी से कहता वो फिर से अखबार की तरफ मुतवज्जा हो गया। वाई नॉट नाउ बाबा, क्या आपका वो काम अब हमसे भी ज़्यादा अहम है? मम्मा भी अब हमें लेकर शाम को पार्क नहीं जाती हैं। लाइफ में कोई तो थ्रिल होना चाहिए ना बाबा। वो पाँव पटक कर कह रहा था जबकि Moosa बुरी तरह से चौंका था। मम्मा क्यों पार्क नहीं लेकर जाती? वो अच्छा खासा उलझ गया। वो Iman की रूटीन से आगाह था। हर शाम बच्चों को नज़दीक पार्क ले जाना और वापसी पर आइसक्रीम दिलाना Iman का मामूल था। वो कहती हैं उनकी तबीयत ठीक नहीं है, काम भी मुश्किल से करती हैं, हर वक्त लेटी रहती हैं या फिर रोती रहती हैं। बाबा आपकी मम्मा से कट्टी हो गई है। आम से अंदाज में बाप को मालूमात देता हुआ बच्चा एकदम जैसे कुछ ख्याल आने पे चौंका और बाप को गड़बड़ा के रख दिया। नहीं नहीं तो आपसे किसी ने कुछ कहा?
उसकी कुशादा पेशानी पे शिकने सी उभर आई थी। ये सोच ही दिमाग को तनाव का शिकार करने लगी थी कि Iman ने बच्चों के साथ ऐसी फजूल बातें की हैं। नहीं बाबा, बस मामा पहले की तरह ना हंसती हैं ना ही हमसे खेलती हैं। फिर आप भी तो उनसे बात नहीं करते। वो पाँच साल का बच्चा उसे चकरा के रख चुका था। Moosa फटी फटी आंखों से उसे देखता रह गया। उसे मोहतात होना पड़ा था। नहीं जानू, ऐसी बात नहीं है, आपकी मम्मा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, बस इसीलिए वो चुप रहती हैं। आप डिस्टर्ब मत हो, ज़रा देखो बहन क्या कर रही है, उसे अपने साथ रखा करो, ना कि मामा को तंग करने के लिए, ओके? वो उसका गाल सहला कर नरमी से समझाने के अंदाज में बोला। कुछ ख्याल आने पे दोबारा से पुकारा था। बल्कि ऐसा करो बेटा, आप जैनी को भी बुला लाओ, हम सी व्यू चल रहे हैं। उसने अचानक ही जाने का फैसला कर लिया था। ओह रियली बाबा? अरशद एकदम से चहक उठा। मासूम चेहरा लम्हों में गुलाब बनकर खिल उठा था। Moosa ने उलझते हुए गहरा सांस खींचकर गाड़ी की चाबी उठाई और कदम बाहर की जानिब बढ़ा दिए थे। अम्मा, फ़ोन पे आपको कुछ नहीं बता सकती, बस आप प्लीज़ यहाँ आ जाइए। Iman फ़ोन पे महवे गुफ्तगू थी और अपने तईं उसने अपना लहजा ऐसा रखा था कि अम्मा कम से कम तशवीश में मुब्तला हों। इसके बावजूद दूसरी जानिब अम्मा अच्छी खासी बौखला गई थी। मगर बच्ची, कुछ ना कुछ तो ज़रूर बताओ ना, आखिर क्या हुआ है, तुम परेशान क्यों हो? बच्चे तो ठीक हैं, और Moosa वो तो अच्छा है ना तुम्हारे साथ? कुछ कहकर तो नहीं, कुछ कह तो नहीं दिया तुमसे? खुद तुम कैसी हो? वो इतना घबरा गई थी कि सवालों की बौछार कर दी। बोलो बेटा, तुमने तो मानो मेरे हाथ पांव ही फुला दिए हैं। उन्होंने उसकी खामोशी पे पुकारा। अब क्या कहूँ अम्मा, मेरा मकसद आपको परेशान करना तो नहीं है, जब भी कह रही हूँ कि यहाँ आ जाए मैं। उसकी बात मुकम्मल नहीं हो सकी, उससे पहले ही रिसीवर उसके हाथ से झपटने के से अंदाज में छीन कर क्रेडल पे पटक दिया गया। वो घबरा कर मुड़ी तो Moosa की खशमगी निगाहों से नजरें चार हो गईं। क्या हरकत थी ये? इस तरह ज़रा ज़रा सी बात की इत्तला देकर मेरी माँ को परेशानी में मुब्तला करते शर्म तो बहरहाल तुम्हें नहीं आती होगी। उखड़े हुए सर्द लहजे में वो इतनी अजनबियत से बोला था कि Iman बस आंसुओं की धुंध में उसका धुंधलाता हुआ अक्स देखने की कोशिश करती रह गई। उसकी आईनी गिरफ्त में टूट कर कलाई में चुभती चूड़ियों की अजियत पे तिल मिलाते हुए Iman ने एक झटके से अपना हाथ दरमियानी फासला बढ़ा दिया था और इस तरह फ़ोन बंद कर देने से तो वो वैसे भी बहुत मुतमईन और सरशार हुई होंगी। कलाई पे उभरती खून की बूंदों को एक नज़र देखती वो तड़क कर बोली, शट अप। उसके बगैर दबे बर वक्त सही गिरफ्त कर लेने पे Moosa तिल मिलाकर चिल्लाया। इससे पहले कि जवाबन Iman भी कुछ कहती, फ़ोन की बेल ज़ोरों शोर से बज उठी। Moosa ने पहले तलखी भरी निगाहों से उसे घूरा, फिर हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। हेलो मूसा, बेटे अभी Iman से बात मैं कर रही थी, अच्छी खासी परेशान लगी मुझे, तो फिर अचानक फ़ोन बंद हो गया, सब ठीक तो है ना? अम्मा ने बेकरारी से कहना शुरू किया था। जी अम्मा, आप फिक्र न करें, उसे क्या होना है, बस आदत से मजबूर है मोहतरमा, खामखा दूसरों को परेशान ज़रूर करेंगी। पेशानी पे नागवारी की शिकने लिए बोलते उसने एक बार फिर Iman को घूरा, जो वापस मुड़ने को थी एकदम रुक कर उसे देखने लगी। ये तुम उसके लिए किस लहजे में बात कर रहे हो मूसा? मुझे तो शक है तुमने ही ऐसा वैसा कुछ कहा होगा, जब ही तो बेचारी बच्ची परेशान हो गई। अम्मा ने उसे आड़े हाथों लिया तो मूसा का हलक कड़वा सा हो गया। बिल्कुल सही, आपकी बहू बेगम की शान में गुस्ताखी का मुर्तकब तो वाकई हुआ हूँ, आप भी मुझ में ही कसूर निकालें। ओह सॉरी, ये कोई नई बात थोड़ी है। वो गहरे तंज से फुनकार कर बोला। अच्छा बकवास ना करो, मैं अभी अपनी जगह ठीक हूँ। मैं भी अपनी जगह ठीक हूँ। बच्ची को अकेले उठाकर मैं के छोड़ना क्या तुम्हारी गलती नहीं थी? जो भी बात थी अपने घर बैठकर सुलझाई जा सकती थी, मगर तुम लोगों को तो अक्ल कौन दे। दो दो बच्चों के वालिदैन होकर बचकाना हरकतें नहीं जाती हैं तुम्हारी। Iman से बात करवाओ मेरी। एक बार फिर अच्छा खासा झाड़ कर जब उन्होंने अगला हुक्म दिया तो मूसा का गुस्सा दो चंद हो गया। बाद में बात कर लीजिएगा, वो मोहतरमा अभी यहाँ नहीं है। मूसा ने मुंह बिगाड़ कर तलखी से कह दिया। क्यों, कहाँ चली गई? अभी तो यहीं थी, जब ही तो फोन किया था ना मुझे, इतनी जल्दी कहाँ चली गई? उधर अम्मा अपनी समझ के मुताबिक कयास करके हरासा हो गई। कहाँ जाएंगी, जाहिर है यहीं वॉशरूम में होंगी, वरना मुझे क्या पड़ी है झूठ बोलने की। मूसा ने बड़े धड़ल्ले से झूठ बोला तो Iman से मजीद बर्दाश्त जैसे ख़त्म हो गई थी। इतना अंदाज़ा तो बहरहाल वो भी लगा चुकी थी कि अम्मा उसके मुतल्लिक सवाल जवाब करते हुए परेशान है, मगर मौसूफ को जैसे एहसास ही नहीं रहा था। जब ही जल्दी से आगे बढ़कर उसके हाथ से रिसीवर छीन लिया। मूसा को शायद उससे इस जुर्रत की तवक्को नहीं थी, जब भी बहुत तीखी नज़रों से उसे देखा था और उसके हाथ में जकड़े रिसीवर के माउथ पीस पे अपनी चौड़ी हथेली जमा कर किसी कदर गुस्से से बोला था, अम्मा के सामने कोई ऐसी वैसी बकवास करने की ज़रूरत नहीं है। बात करो ज़रूर करो, मगर काम की। उसका लहजा ही नहीं, उसकी आंखें और चेहरे के तासुरात भी इस कदर तीखे, तुर्श और जामिद से थे कि Iman का दुखी दिल और भरा गया। उस पल कुछ ऐसे दुख का शिकार हुआ कि वह लब सख्ती से भींच कर अंदर से उमड़ती सिसकियों पर काबू पाती रिसीवर क्रेडल पे पटक कर एक झटके से पलट कर अंदर चली गई और मूसा उसकी कुटी घुटी सिसकियों की आवाज़ सुनकर सर झटकता हुआ पलट गया। क्या हुआ मेरी जान, तबीयत तो ठीक थी ना?
मैं तो इतनी परेशान हो गई थी कि एक पल को भी बैठ ना सकी। निहाल को लेकर पहली फुर्सत में तुम्हारे पास पहुंची हूँ। तुमने हालत क्या बना रखी है? तबीयत तो अच्छी है ना? इतनी कमज़ोर हो गई हो, खैरियत? अम्मा को तो उसे देखते ही हॉल उठने लगे थे। छू छू कर देखती हरासा हो गई थी, सवाल पूछ पूछ कर थक गई थी। मोहब्बत, अपनायत और हमदर्दी के इस मुजाहरे पे Iman का ज़ब्त बुरी तरह से बिखरा था। बस फिर क्या था, उनसे लिपट कर जो उसने धुआंधार तरीके से रोना शुरू किया था तो वो उन्हें सरासीमगी की इंतहाओं तक पहुंचा डाला। Moosa ने कुछ कहा, बताओ तो सही। उनकी जान निकली जा रही थी। Iman ही उनकी तशवीश और घबराहट से जर्द होती रंगत देखकर एकदम चौंकी और फिर खुद को संभाल कर दुपट्टे के पल्लू से चेहरा और आंखें रगड़ कर साफ करते होंठ चबाने लगी। कुछ नहीं अम्मा, बस यूं ही अकेले जी घबरा गया था। हैं अकेले? अम्मा ने दिल थाम लिया। बच्ची पागल हो गई हो, खैर से मियाँ और बच्चों वाली हो, अकेले किधर से हो गई हो? Iman तो जैसे फंस कर रह गई थी। अम्मा मैं मम्मा पापा की वजह से कह रही हूँ, वो भी तो यहाँ नहीं है, आप लोग भी याद आ रहे थे। उसने आंखें चुराई। अम्मा को जरा बराबर भी जो यकीन आया हो। कुछ फासले पे बैठा निहाल भी कुछ कम परेशान नहीं लग रहा था। वो खिफ्फत ज़दा होने लगी। इतनी सी बात पे कोई खुद को यूं हलकान तो नहीं कर लेता बच्ची, मुझे असल बात बता दो। सच्ची दिल बैठा जा रहा है, वरना अभी निहाल को कहकर Moosa को बुलवाती हूँ। उन्होंने उसकी शिकस्ता सी हालत देखकर साफ झूठ पकड़ा और साथ ही धमकी भी दे डाली तो Iman सही मानों में बेबस सी होकर उन्हें देखने लगी। तब फिर अम्मा को उन पे रहम आया था। तेरे दिल में जो भी है बिला झिझक कह दे, मैं तेरी माँ हूँ। उन्होंने पुचकारने के अंदाज में कहकर उसके बिखरे बाल समेटे। निहाल उसकी खामोशी को महसूस करता उठकर चला गया था। कुछ भी नहीं अम्मा, वो मैं एक बार फिर प्रेग्नेंट हो गई हूँ ना, तो आपको तो पता ही है कि ऐसी हालत में क्या हो गई हो। अम्मा के खाक जो पल्ले पड़ा हो। Iman अच्छी खासी खफीफ सी हो गई। अम्मा आपका तीसरा पोता या पोती भी आने वाला है। नजरें झुकाकर वो फीके से अंदाज में मुस्कुराई और अम्मा जो जाने कितनी हरासा हो चुकी थी, एकदम से हल्की फुल्की होती उसे लिपटा कर बलाएं लेने दुआएं देने लगी। मगर Iman के अंदर ठहरी थकन और यासियत नहीं ढली थी। मेरी बच्ची ये बात भी तेरी सही है, मगर इसके अलावा भी कुछ है ऐसा जो तू मुझसे छुपा रही है। उन्होंने उसकी रंजीदा हालत को देख लिया था। Iman के चेहरे पे तारीख सा साया लहरा गया। नहीं अम्मा प्लीज़ खामखा परेशान मत हो, बस तन्हाई में जी घबराया था। बच्चे स्कूल और Moosa ऑफिस चले जाते हैं ना, आपको तो पता है मुझसे अकेले वक्त नहीं कटता। प्लीज़ अम्मा आप मुझे गांव साथ ले जाएं। उसने बहुत डर कर झिझक कर कहा। मुझे लगता है आबो हवा की तब्दीली से भी तबीयत पे अच्छा असर पड़ेगा। वो नज़रें चुराए हुए थी।
आपको क्या पता अम्मा, आपका बेटा कितना बदल गया है। मुझे तो लगता है अगर मैं यहाँ रह गई, रहकर उसकी बेएतनाइयाँ और बेपरवाहियाँ सहती रही तो घुल घुल कर मर जाऊंगी। Moosa को पता है तुम वहां जाना चाह रही हो? अम्मा बहुत खामोश और गहरी नज़रों से उसे देख रही थी। जी मैं बता दूंगी, वो मना थोड़ी करेंगे। मैं नहीं जानती हूँ जैसे वो मना नहीं करेगा। अरे पगली, वो तो सिरे से मानेगा ही नहीं, तेरे बगैर रहने पे कब आमादा हो सकता है। अम्मा ने मुस्कुरा कर कहते उसे बहुत मोहब्बत से देखा तो Iman के सीने से एक हौक सी उठी। सब कुछ बदल गया है आपके बेटे समेत, आपको क्या पता अम्मा, मैं उनके रवैयों की मार से तंग आकर ही तो ये राह फरार ढूंढने पे मजबूर हुई हूँ। वो बहुत कर्ब से सोच कर रह गई। Iman कितनी कमज़ोर हो रही है, तुम्हें ज़रा इसका भी एहसास नहीं है। इतनी लापरवाही क्यों बरत रहे हो इससे? अम्मा ने शाम से रात तक बहुत खामोशी से दोनों का बगौर जायजा लिया था और अब मौका पाते ही उस पर गिरफ्त कर ली। Moosa को के माँ और भाई के सामने मोहतात रहा था, उसके बावजूद अम्मा की नज़रों ने उस कशीदगी को पा लिया था। लापरवाह कहाँ हूँ अम्मा, रखता तो हूँ ख्याल, अब वो छोटी सी बच्ची तो है नहीं कि गोद में उठाए झुलाता फिरूं। वो अम्मा की हमदर्दी से अंदर ही अंदर बुरी तरह कुढ़ा था। बेजारी से बोला, Iman Iman, हूँ हवासों पे सवार हो गई है ये खूबसूरत चुड़ैल हर किसी के, चुड़ैल हर किसी के। उसे बेतहाशा ताव आ गया था। वो जब भी ऐसी हालत में हुआ करती थी तुम उसका किसी छोटी सी बच्ची की तरह ही ख्याल रखते थे Moosa, अब भूल गए हो तो अलग बात है, या फिर उकताने लगे हो इस रूटीन से। क्या समझूं मैं बेटा, बच्चों का शौक जाता जा रहा है। ऐसा था तो फिर इस बेचारी को इस मुशक्कत में डालने की क्या जरूरत थी। अम्मा का लहजा ना चाहते हुए भी तुंदी तलखी के साथ गहरा तंज समेत लाया तो उनकी बात को बेध्यानी से सुनता Moosa चौंक सा गया। कैसी हालत? बच्चे, रूटीन, अम्मा क्या कह रही हैं आप? उसकी हैरत, उलझन और तहय्युर अज हद खुद चुगली खा रही थी उसकी बेखबरी और लाइल्मी की। अब चौंकने की बारी अम्मा की थी। गोया उनके खदशात बेबुनियाद नहीं थे, दोनों के दरमियान कोई तो बात जरूर थी। शाबाश पुत्र, इसका मतलब तुम्हें यह भी पता नहीं है कि Iman उम्मीद से है। उन्होंने जिस कदर तीखे और तुश अंदाज में मुलामत की थी, Moosa को पूरी तरह से सटपटा कर नजरें चुराने पर मजबूर कर दिया था। जी जी पता है, बिल्कुल पता है, भला मुझे क्यों ना मालूम होगा, बस इस वक्त जहन में नहीं रहा था। अपना भरम रखने को खामखा हंस कर खजालत दूर करता हुआ बेरब्त अंदाज में यकीन दिलाता उन्हें अपना काबिल रश्क एतमाद वाला बेटा इस वक्त अच्छा खासा होंक सा लगा। जब ये मजीद जताने या टोके बगैर चुपचाप उसका जायजा लेती रहीं। Moosa उनकी इन जायजा लेती भेद पाती नज़रों से जुस्पुस होता कुछ देर बाद ही वहां से उठकर खिसक गया था। अगर तुम्हें यह बात पता थी और वक्ती जहन से निकल गई थी तो ये भी निकल गया होगा कि Iman मेरे साथ कल गांव जाना चाह रही है। बताया तो होगा इसने तुम्हें। उन्होंने महज अंधेरे में तीर चलाया था जो बिल्कुल सही निशाने पर जाकर लगा था। वो दरवाजे तक पहुंच चुका था, वहीं खड़ा रह गया कि उनका अंदाज ही ऐसा था कि वो पानी पानी हो गया। फिर फिल फौर इस खजालत के एहसास से निकलता हुआ बोला, नहीं खैर ये बात तो Iman ने मुझसे नहीं की, पूछता हूँ उसे बैठे बिठाए गांव जाने की क्या सूझी है। इस मर्तबा उसके लहजे की खजालत पे अज़ली एतमाद गालिब आ चुका था। अम्मा ने पुरतशवीश निगाहों से उसे देखा और उसके जाने के बाद किसी सोच में गुम हो गई। पाँव की ठोकर से वाह होने वाले दरवाजे पे Iman जो वार्डरोब खोले कपड़े निकाल कर बेड पर धरे सूट केस में रख रही थी, कुछ घबरा कर पलटी। Moosa को कुछ फासले पे बहुत खशमगी निगाहों से अपनी सिमत देखते पाकर उसकी धड़कनों में गैर मामूली हलचल सी पैदा हुई थी, मगर अगले ही लम्हे खुद को कंपोज करती उसे नज़रअंदाज करके फिर से साबका मसरूफियत में मगन हो गई। किस सिलसिले में हो रही है ये पैकिंग? दरमियानी फासला घटाकर वो उसके सर पर पहुंचकर सर्द आवाज में इस्तफसार कर रहा था। Iman ने जवाब में कुछ कहने की जरूरत नहीं समझी और बदस्तूर अपने काम में मसरूफ रही। Moosa को बहुत इंसल्ट महसूस हुई थी इस नज़रअंदाजी पे। क्या पूछा है मैंने? बेहिस होने के साथ साथ अब बहरी भी हो गई हो? उसकी कलाई अपनी आईनी गिरफ्त में जकड़ कर बेदर्दी से मरोड़ता हुआ वो उसे एक ही झटके में अपने मुकाबिल खींच लाया था। उसके लहजे में जो सर्द फुनकार थी वो Iman के अंदर होती टूट फूट में मजीद इजाफा कर गई थी। Moosa छोड़े मेरा हाथ, मुझे दर्द हो रहा है। वो सिसक कर बोली। आंखें कैसे लम्हा भर में पानियों से झलक गई थी, मगर Moosa ने जैसे सुना ही नहीं था। अगर अम्मा तुमसे मोहब्बत करती हैं तो इस रिश्ते, इस बंधन की वजह से जो तुम्हारा मुझसे बंधा हुआ है, इस खसूसी अहमियत को लेकर आपे से बाहर मत हो जाओ। चाहूं तो अभी दो मिनट में तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिला दूं। उसकी आंसुओं से भरी आंखों में अपनी चिंगारियां उड़ाती नजरें गाड़े वो इश्ताल अमेज लहजे में गुर्राया। बगैर किसी लिहाज और मुरव्वत के बुलंद से बुलंद तर होता उसका लहजा गया। Iman को लगा उसकी कलाई की हड्डी अभी चटक कर टूट जाएगी। दर्द की शिद्दत से दोहरी होते हुए इस सलूक पे वो बिलबिला कर चीखी थी। क्या करेंगे आप? तलाक देंगे? यही धमकी है ना आपके पास? आंखें बहुत तेजी से बरस पड़ी थीं, जिन्हें उसने बहुत बेदर्दी से साफ किया और Moosa के ठिठके हुए अंदाज को तेज नज़रों से देखा। जो आपके दिल में है कर लें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मूसा को जैसे झटका लगा, वो उसका हाथ छोड़कर फासले पे हो गया। उसका लहजा ही नहीं, आंखें भी जैसे इस पल Iman के इस अंदाज पे गैर यकीनी और तासुब समेट लाई थी। Iman चुपचाप सिसकियां भरती रही। Moosa ने गहरे सांस भर के तैश पे काबू पाया था। जब ही बोला तो लहजे की घन गरज, तलखी और बरहमी में बहुत हद तक कमी आ चुकी थी। क्या कहा था अम्मा से तुमने? आपसे मतलब जो भी कहा हो। Iman अभी तक अपनी कलाई सहला रही थी। लगाई बुझाई की आदत हर औरत में होती है, मगर मुझे नहीं पता था कि तुम भी इस बुराई से माला माल। Moosa, वो गुस्से में पागल होते हुए चीखी। क्यों, बुरा लगा ना सच? वो गहरे तंज़ से हंसा, फिर सूट केस को ठोकर रसीद करते हुए फुनकार कर बोला था, कहीं नहीं जा रही हो तुम, आराम से घर बैठो। जो भी मामला है उसे यहीं हल होना चाहिए। आप होते कौन हैं मुझे रोकने वाले? और यहाँ इसलिए रहूं कि आप मुझ पे अपने जुल्म के पहाड़ तोड़कर दिल खुश करते रहे? ये भूल है आपकी, ना तो मैं फालतू हूं ना ही लवारिस। Iman ने जवाबन गुस्से से उबलते हुए एक एक लफ्ज़ चबाकर कहा। जवाबन Moosa ने उसे सुर्ख नज़रों से घूरा था और उंगली उठाकर तंबीह के अंदाज में बोला, तुम हद से बढ़ रही हो Iman, और आप हर हद क्रॉस कर चुके हैं। वो चीख कर दू बदू बोली। Moosa ने उसके अंदाज की सरकशी को महसूस किया और एक लावा अंदर दहकता हुआ महसूस करने लगा, मगर वो तैश को दबाकर बहुत ठहरे हुए लहजे में गोया हुआ था। तुम्हें अंदाज़ा है Iman, तुम बहुत गलत कर रही हो। तुम प्रेग्नेंट थी, ये बात मुझे बताने की बजाय तुमने अम्मा को बताई। उसका अंदाज मलामती महसूस करके Iman ने सुर्ख चेहरे समेत ज़रा की ज़रा पलकें उठाईं। आपको किस हिसाब में बताती? इंसान हमेशा दुख सुख की बात अपनों से ही करता है। आपने जो सलूक किया मेरे साथ, इसके बाद इसकी गुंजाइश बाकी थी भला? वो तड़की। Moosa ने बहुत चौंक कर उसे देखा। अभी भी तुम ये समझती हो Iman कि जो कुछ गलत हुआ है वो सारे का सारा मुझसे हुआ है? ओके फाइन, फिर जो तुम्हारा दिल चाहे तुम वो करो। जहां तक इस शेयर ना करने की बात है तो तुमने बिल्कुल ठीक किया। ये अपनों और प्यारों से ही किया जा सकता है, और कोई भी इंसान बहरहाल ज़बरदस्ती किसी से मोहब्बत या अपनायत और मोहब्बत नहीं ले सकता। मुझे तो आज से बहुत पहले शादी के शुरू दिनों में समझ जाना चाहिए था कि तुम्हारे इस फैसले में मैं तो दरमियान में कहीं भी नहीं हूँ। तुम्हारी तरजीहात में तुमने तो मुझसे शादी इसीलिए की थी कि तुम्हें मेरी फैमिली, बड़ी फैमिली ने मुतासिर किया था। वो अजीब से अंदाज में हंसा, फिर गहरा सांस खींचकर कुछ देर की खामोशी के बाद उसे देखे बगैर बोला था, तुम गांव जाना चाहती हो, चली जाओ, मैं भला कौन होता हूँ तुम्हें रोकने वाला। अपनी बात मुकम्मल करके वो रुका नहीं था, पलट कर तेज कदमों से बाहर निकल गया। Iman जो कुछ हैरान कुछ परेशान सी उसे सुन रही थी, गुमसुम सी उसकी बातों पे गौर करती रह गई।
बहुत दिमाग ख़राब हो गया है Moosa का, और उसे ठिकाने पर लाने के लिए तुम्हारा उससे दूर हो जाना ही बेहतर है। जब अकेला घर काट खाने को दौड़ेगा ना, बीवी के हाथ के मज़े मज़े के खाने और धुले धुलाए कपड़े नहीं मिलेंगे, तब होश आएगी उसे। अम्मा को Moosa के अंदाज़ अतवार से जो सदमा और गुस्सा पहुंचा था, उसकी वजह से ही वो उसे अपने साथ ले आई थी, जबकि Iman गुमसुम थी। उसने अपने तई कमज़ोर सा एहतजाज भी किया था। अम्मा, दो बच्चे, उनका स्कूल, अरे कुछ नहीं होता। कौन सा बारहवीं चौदहवीं में पढ़ रहे हैं तुम्हारे ये बलूंगड़े, बस चलो तुम। वो कुछ बेचैन बेताब सी थी, आना नहीं चाहती थी, मगर अम्मा के सामने बेबस हो गई, जो बेटे को उसकी बदतमीज़ी का मज़ा चखाना चाह रही थी। Moosa ने उसकी और बच्चों की तैयारी को सपाट नज़रों से देखा था और अगली सुबह बहुत नॉर्मल अंदाज में तैयार होकर ऑफिस चला गया था। अब उसे गांव आए भी महीने से ऊपर हो चला था। ऐसे में ज़िलहज का चांद नज़र आया, तब उसका बेकरार परेशान सा दिल कुछ और भी वहशतें समेट लाया। हालांकि इस अरसे में Moosa ने एक बार भी पलट कर उसे नहीं देखा, ना फ़ोन किया ना मैसेज। अब तो अम्मा का भी गुस्सा उतर गया था, अलबत्ता उन्हें बेटे की मुस्तकिल मिजाजी पर रह रह कर ताव आ रहा था। उठते बैठते उसकी बेहिसी, नाअहली और संगदिली के शिकवे करती नजर आया करती। फ़ोन वो करता तो सिर्फ बच्चों से, अब्बा या फिर निहाल से और सीमा से बात करता। अम्मा खुद इनकार करती तो वो Iman को लिफ्ट नहीं करवाता था। ज़िंदगी पे इतनी मोहब्बतों और रौनकों के बावजूद एक जमूद सा तारी था। सिर्फ उसी एक शख्स के ना होने से वो अंदर बाहर से कितनी खाली हो गई थी। कितनी मोहब्बत थी उस दुश्मन जान के लिए दिल में। अगर वो जान लेता तो यकीन करता भला। वो जानता है, उसका दिल धड़का। जानना चाहिए, अंदर से सवाल उठा। उससे बढ़कर भला यह हक और किसको है? दिल ने दलील दी और वो चुप सी हो गई। तो क्या मुझे पहल करनी चाहिए? मगर अना मुतामिल थी, गुरेजा थी, मगर दिल बेताब। ज़िंदगी खूबसूरत है मगर उसके साथ, उसके बगैर नहीं, उसने सोचा और चुपके से दिल की मान ली और अपना सेल फोन निकाल लिया। मुझ पे भी उठ रही हैं दुनिया की उंगलियां, शायद उसी का नाम है रुसवाई आके देख। होने को यूं तो चाहने वाले भी कम नहीं, ये दिल है सिर्फ तेरा, तमन्नाई आके देख। उसने एक मैसेज उसके नाम सेंड किया, फिर कुछ सोचकर मजीद लिखने लगी। प्रीत की थी तो उम्र भर निभाते साजन, यूं बीच राह में तो छोड़ न जाते साजन। दे गए हो आंसू, आहें और गम की रातें, ईद आई है काश तुम भी आते साजन। उसने आहिस्तगी से सेल फोन रखा और तकिए पर सर रखकर आंखें मूंदी। लबों पे एक खूबसूरत मुस्कान थी।
जिस दिन से मैसेज सेंड किए थे उसी रोज़ से उसे मूसा का इंतज़ार लग गया था। हर हर आहट पर वो चौंकी और फिर उसे ना पाकर थक सी जाती। ज़िलहज की दो तारीख थी जब उसने वो मैसेज उसके नाम भेजे थे और नौ तारीख का सूरज भी डूब गया। उसका दिल खुशफहम यासियत की अथाह गहराइयों में जा उतरा, वो ज़रूर आएंगे का यकीन मायूसी में ढल गया था। धरती के उजालों के साथ उसके अंदर उम्मीद की रोशनी भी जाती रही। सर्दी की कहर ने अपनी दबीश चादर में धरती को छुपाया और हर सू सन्नाटे बखेर दिए। तब वह मायूसी और दिल गिरफ्ती में घिरती सबके दरमियान से उठकर अंदर चली आई। तो आप नहीं आए, मेरे बुलाने पे भी नहीं। वो आंसू, दो आंसू पलकों से टूट कर कहीं गुम हो गए। वो जानती थी अब वो नहीं आएगा। वो हमेशा दिन खड़े ही आया करता था कि गांव को आने वाला रास्ता ख़तरनाक था। अब्बा बिल्कुल रात को आने की इजाज़त नहीं देते थे। वो उसके तसव्वुर के सामने आन खड़ी हुई। ज़रूरी था मूसा कि मैं हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती या फिर चीख चीख कर ऐलान करती कि मुझे आपसे मोहब्बत है। इतने कठोर हो गए हैं कि मैं बुलाऊं और फिर भी आप ना आए। उसकी तस्वीर पे उंगली फेरती वो किसी तरह भी खुद पे काबू ना रखते हुए भराई हुई आवाज़ में बोली, बिल्कुल गलत। कोई कितना ही समझदार क्यों ना हो, बहरहाल मोहब्बत में इजहार इस जज्बे को तक़वियत बख्शता है। ये कम बैक कहने के बजाय अगर तुम I love you लिख देती तो हमारा भी दिल खुश हो जाता। मगर हुखा, ये ना थी हमारी किस्मत के इजहार इश्क होता। अपने इतने करीब मूसा की भारी शोख फ्रेश आवाज़ सुनकर वो एक झटके से पलटी और उसे गैर मुतवक्का तौर पे रूबरू पा के कुछ लम्हों को गंग से रह के बेपाया खुशी छुपाते हुए मुंह बना लिया। तो गोया आप मेरा तमाशा देख रहे थे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं वाकई गुस्से में था। ज़रा सी बात का बतंगड़ बनाकर जिस तरह तुमने बात बात पे मुझे ना सिर्फ जलील किया बल्कि डिसहार्ट किया, इसके बाद इतना सा गुस्सा भी मेरे ख्याल में कम है। वो तो शुक्र करो मोहब्बत करता हूँ तुमसे, वरना बहुत कड़ी सज़ा देता। इससे कड़ी सज़ा और क्या हो सकती थी? Iman लरस गई। तुम मना सकती थी मुझे, मगर मोहतरमा उल्टा ऐंठ कर बैठ गई। मूसा ने उसका भीगा मतूरम चेहरा गहरी नज़रों से देखकर शाकी होकर कहा, मनाने की कोशिश की तो थी, इतनी तो हीन की आपने। वो उस पल की खिफ़त को याद करके सुर्ख पड़ने लगी। बस एक बार सरासी कोशिश करके फ़र्ज़ अदा कर दिया। मूसा ने मलामत की। आपका अंदाज ही ऐसा था। उफ मूसा, गुस्से में आप कितने खौफनाक हो जाते हैं, सच में बहुत डरने लगी थी मैं आपसे, और मुझे बेइज्जती से भी बहुत गुस्सा आता है।
और चाहे ज़िंदगी के खूबसूरत दिन उस मनहूस अना और खौफ की नज़र हो जाए। मूसा ने बेदरीक घूरा। तो आप कर लेते ना पेशरफ्त, कैसे रुला रुला कर मारा मुझे, तब वो मोहब्बत कहाँ जा सोई थी आपकी? उसे एक एक ज़्यादती जैसे नए सिरे से याद करके रोहान सा करने लगी। शुक्र करो बीवी, मान गया हूँ, वरना तो अभी और नसीहत का इरादा था मेरा। मूसा ने उसका गाल सहलाकर खामखा चिढ़ाया, तब Iman चौंक सी गई। क्या मतलब है आपका? आप मुझे कुछ नहीं है मतलब मतलब अपने नन्हे से दिमाग पे इतना बोझ ना डालो। और हाँ, वहाँ एक पैकेट है, उसे खोलो। कल के लिए तुम्हारे लिए ड्रेस लाया हूँ। पिछली ईद जो तुम्हारी वजह से ख़राब हुई थी, अब इतनी अच्छी तरह तैयार ना हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मूसा की धमकी में जो मोहब्बत और गुजरे वक्त का मलाल था, उसे महसूस करके Iman के लबों पे आसूदगी से भरपूर मुस्कुराहट बिखर गई। पैकेट खोलते हुए वो रब की शुक्रगुजार होने लगी जिसने उसकी खोई हुई खुशियाँ लौटा दी थीं। खुली खिड़की से टीवी पर लगे गीत की आवाज़ आ रही थी। उसने सर ऊंचा करके मूसा हयात को देखा, वो भी उसे ही देख रहा था। Thanks, बहुत अच्छी लग रही हो। आईने में उसका झिलमिलाता हुआ अक्स बहुत अच्छा लग रहा था, और आप भी। उसकी ज़बान बेसाख्तगी में फिसली थी। उसने लब दांतों तले दबा लिया, मगर अब क्या हो सकता था। इतनी अच्छी बात इतने फासले से की है, सारा चाम ख़त्म कर दिया है। यहाँ आओ डियर। वो उठकर बैठ गया। ईद का दिन है, कुछ आपको देना होगा। रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। वो अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई, अलबत्ता मुस्कुराते हुए उसे ज़रूर चिढ़ाया था। मेरी ईदी निकालें, वो भी डबल, पिछली ईद की भी साथ ही वसूली होगी। वो बनी सवरी उसके होश उड़ा रही थी। हाँ बिल्कुल, हमारे वाजिबात अदा कर दो, हम भी वसूली में देर नहीं करेंगे। मूसा उठकर उसके पीछे आ खड़ा हुआ और दोनों हाथ उसके कांधों पर रखकर रुख अपनी जानिब फेरा। मूसा, कोई धांधली नहीं चलेगी, पहले मेरी ईदी। उसकी आंखों के शोख रंगों ने Iman को सटपटाया तो वो चीखी। खुद ही तो कह रही हो ईद का दिन है, कुछ हमें देना होगा यार, दे ही तो रहे हैं। उसने ज़बरदस्ती हाथ पकड़कर लबों से छुआ, होंठों पे शरीर सी मुस्कान थी। चलें जी, हमने तो दे दिया, अब आप भी कुछ दे ही दें। मुकम्मल तौर पर उसे सताने के मूड में था। क्या? वो घबराई। एक अदद यानी किस? वो मुकम्मल तौर पे फॉर्म में था। शर्म करें ज़रा। जिसने की शर्म उसके फूटे करम। इतने महीने के फराक में मुब्तला हैं रहम बेगम साहिबा, वो मुल्तजी हुआ।
ओके ओके, मगर पहले मेरी ईदी तो निकालें, Iman ने चालाकी से कहा। Moosa ने मारे खुशी के वॉलेट निकाल कर नीले हरे कई नोट फराख दिली से उसके हाथ पे रख दिए। अब हमारा मुतालबा पूरा करो। Moosa ने उसकी चूड़ियों और मेहंदी से सजी कलाई थाम ली। अरे अम्मा आप? वो अचानक बोली। Moosa बेइख्तियार चौंक कर मुड़ा और यहीं वो उसे दगा देकर खिलखिलाती हुई पहले उसकी पहुंच से दूर हुई, फिर जल्दी से दरवाजे तक जा पहुंची। एमी? Moosa ने मसनूई खुफगी से घूरा। अब्बा बुला रहे हैं कुर्बानी के लिए, बकरा तैयार है, आ जाएं आप भी। वो उसे मुंह चिढ़ाती दरवाज़ा खोल कर भाग गई। आना तो मेरे पास ही है ना, फिर बताऊंगा मैं इस धांधली का मज़ा। जब वो किचन से बिरयानी की डिश लाकर टेबल पर रख रही थी, Moosa ने दांत पीस कर कहा। वो ज़ोर से हंसती। बईद शौक, आपका हर सितम सर आंखों पे। उसने एक नज़र उसे देखा। उन आंखों में आज आमादगी के साथ खुशी के भी रंग थे। Moosa अंदर तक सरशार हो गया। उसे लगा ये खूबसूरत ईद वाकई खुशी से गुनगुना उठी हो। सो मेरे अजीज़ listeners, that was the end of the novel Eid Gungunanay Lagi. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।